आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए एक आई ओपनर साबित होने वाला है, क्योंकि मैं आपको दिखाऊंगा किस तरीके से लोग इंटरनेट में बैठ के लाखों लाखों रुपए बना रहे हैं। आपको बिलीव नहीं होगा बट ये सच है, बिल्कुल सच है। और ये बेसिकली मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तरीके से आप भी इनकम कर सकते हो। बट मैं आपको सबसे पहले एक चीज़ बताऊँगा कि देखो, इंटरनेट में अगर इनकम करना है या कहीं पे भी इनकम करना है तो आपको अपना टाइम तो देना ही पड़ेगा, साथ ही साथ पेशेंस रखना पड़ेगा, क्योंकि ये दो चीज़ अगर आप मिक्स करके अच्छे से दे सकते हो ना तो आप डेफिनेटली इनकम करोगे। क्योंकि अगर आप एक चीज़ में पढ़ के रहोगे, एक चीज़ में लगे रहोगे, तो वो चीज़ आपको आगे जाके अच्छा रिटर्न देने ही वाला है। तो बेसिकली मैं आपको थोड़ा सा लमसम तरीके से बताता हूँ। बाकी ये जो वीडियो है कंप्लीट वीडियो है आप लोगों के लिए एक एजुकेशन ब्लॉग या education website स्टार्ट करने का। यहाँ पे आपको किसी भी तरह का पढ़ाई नहीं करवाना है, डोंट वरी। आपको सिर्फ education materials, for example education notes, education जो हमारे क्लास इलेवन ट्वेल्थ क्लास टेंथ वगैरह के एजुकेशन नोट्स होते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं, सैम्पल क्वेश्चंस होते हैं या क्वेश्चन आंसर्स होते हैं, समरी होते हैं, पोएम्स होते हैं, तो इन तरीके की पढ़ाई के ही नोट्स वगैरह हम लोग शेयर करके काफ़ी पैसे बना सकते हैं। और वो मैं आपको थोड़ा सा आज लमसम आइडिया देता हूँ। देखो गाइस, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इंटरनेट में आपने कई सारे ब्लॉग देखे होंगे जो एक्चुअली अपने ब्लॉग या वेबसाइट कह सकते हैं। तो कई सारे वेबसाइट देखे होंगे, जब हम लोग गूगल पे सर्च करते हैं एंड उन वेबसाइट्स पर घुसते हैं आगे जाके, तो हमें उन वेबसाइट्स पर गूगल की तरफ से एड्स देखने को मिलता है या किसी और कंपनी की तरफ से एड्स देखने को मिलता है। तो बेसिकली वो जो एड्स होते हैं ना, हम लोग जब जानते नहीं हैं उनके बारे में तो हम लोग सोचते हैं चलो ऐड दिखता है क्या ही है, लेकिन आपको बिलीव करना होगा कि उन एड्स से लोग लाखों करोड़ों रुपए बना रहे हैं, क्योंकि वो जो वेबसाइट चल रहे हैं वो इसीलिए ना चल रहे हैं क्योंकि उनको पैसा कमाना है, ठीक है। तो वो जो एड्स होते हैं वो लाखों करोड़ों रुपए बना के दे रहा है, बस डिपेंड करता है कि उस पर्टिकुलर वेबसाइट पर कितने लोग विजिट कर रहे हैं पर डे का, ठीक है। अब मैं आपको इन सब चीज़ों के बारे में फिर कभी बताऊंगा अपने इस चैनल पर, क्योंकि इस चैनल पर आपको ब्लॉगिंग के बारे में काफ़ी सारे वीडियोस अब से मिलने वाले हैं। तो इन सब के बारे में मैं, मैं आपको डिफरेंट डिफरेंट वीडियोस में बताऊंगा कि कितने विजिटर आने पे कितना ऐड पे क्लिक होगा, कितना ऐड पे क्लिक होने पे कितना रुपये होगा, ये सब हम लोग आगे कभी बात करेंगे। बट मैं यहाँ पे आपको सिर्फ अभी लमसम आइडिया बताता हूँ कि अगर आप लोगों का वेबसाइट पर हज़ार लोग आता है पर डे, ठीक है। देखो बात समझो, ये पहला एक महीना, पहला दो महीना हो सकता है कोई भी विजिटर आपको गूगल सर्च इंजन से नहीं मिले आपके वेबसाइट पर, क्योंकि आपका वेबसाइट नया है, कोई जानता नहीं है। इवन गूगल के सर्च इंजन को भी आपका वेबसाइट के बारे में पता नहीं होगा। तो हो सकता है कि एक महीना दो महीना तक आपको विजिटर ना मिले, बट धीरे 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 करके अगर आप लोग अपने वेबसाइट पर सही से काम कर सकते हो, अब कैसे काम करना है क्या करना है वो तो हम लोग बात करेंगे इस वीडियो में आगे, बट अगर आप लोग सही से काम कर सकते हो ना तो दोस्त मैं आपको बता रहा हूँ धीरे धीरे गूगल आपको रिकॉग्नाइज करना स्टार्ट करेगा, गूगल के सर्च इंजन, एंड then वो आपके वेबसाइट को धीरे धीरे करके ऊपर लेके आएगा, ठीक है। एंड उससे आपके वेबसाइट में काफ़ी सारे विजिटर आने लगेंगे। तो अगर आप लोग एक साल एक साल बिना कुछ सोचे समझे अगर आप मेहनत करते हो सही से ना, तो आपको धीरे धीरे करके हज़ार विजिटर पर डे या उससे भी कई गुना ज़्यादा पोटेंशियल है इंटरनेट में। हज़ार ही मिनिमम मानते हैं कि एक साल अगर आप काम करते हो रट के, तो फिर हज़ार विजिटर आपको पर डे मिलना ज़रूर है।
ठीक है। अब हज़ार विजिटर अगर आपके वेबसाइट पर डेली आएंगे तो आपके वेबसाइट में गूगल एड्स चलेंगे, मतलब एड्स वगैरह आएगा, दिखेगा, ठीक है। तो हज़ार विजिटर्स में कम से कम मान के चलते हैं हम लोग फोर्टी विजिटर फोर्टी विजिटर्स आपके एड्स में क्लिक करते हैं, ठीक है। हो सकता है उनको एड्स में इंटरेस्टेड हो या कोई एक ऐसा ऐड दिखे जो उसके रिलेटेड हो, जो उसको जानना है, पहचानना है उसके बारे में कुछ भी। तो 40 लोग मान लेते हैं कि आपके गूगल एड्स में वो क्लिक करते हैं आपके वेबसाइट पे आके। अब आपको यहाँ पे देखने वाली बात यह है कि पर एड का एवरेज जो सीपीसी है, यानी कि पर एड में क्लिक आने पे जो वेब मास्टर्स होते हैं, जो लोग वेबसाइट को चलाते हैं, जो जिन लोगों का वेबसाइट होता है, उन लोगों को पर एड का जीरो पॉइंट टेन डॉलर करीबन करीबन इंडिया में मिल जाता है आराम से। और अगर यूएसए, यूरोप, यूके जैसे कंट्री से आता है तब आपको एक डॉलर दो डॉलर मिलेगा आराम से, ठीक है। वो सब बात करेंगे बाद में, अभी मैं आपको चार डॉलर का ही एग्जाम्पल लेता हूँ, चार डॉलर, ठीक है, ज़्यादा नहीं, चार डॉलर, ओके। तो सिर्फ ये हज़ार विजिटर याद रखिएगा, हज़ार विजिटर, जो कि अगर आप एक साल काम करोगे तो आपके वेबसाइट या ब्लॉग में दस हज़ार बीस हज़ार भी विजिटर पर डे आएंगे। अब वो कैसे आएंगे कैसे नहीं आएंगे इन सब के बारे में तो वास्ट टॉपिक्स होते हैं गाइस, ठीक है। तो मान लेते हैं कि मिनिमम से मिनिमम हज़ार विजिटर आता है, यानी कि चार डॉलर आता है, तो तीस दिनों में आपको कम से कम एक सौ बीस डॉलर मिलेगा। एंड ऐसे इंटू करके आपको एटी निकालना है, एटी का हिसाब चल रहा है, करीबन करीबन आपको दस हज़ार रुपये देखने को मिल रहा है मिनिमम। बट क्योंकि मैंने हज़ार विजिटर का बात किया, तो अगर मान के चलिए आप अच्छे से काम कर रहे हो, आप अपने ब्लॉग में या वेबसाइट पर मेहनत कर रहे हो, रट रट के मेहनत कर रहे हो, तो वो पाँच गुना यानी कि हज़ार विजिटर के बदले पाँच हज़ार विजिटर पर डे आता है। तो आप इसको गुना करके देखो कि कितना रुपये आपका महीना में बन रहा है, ठीक है। आप फिर से अगर नौ हज़ार छः सौ करते हैं हम लोग, इसको मान लेते हैं कि दस गुना कीजिए, तो ऑब्वियसली वन लाख के ऊपर इनकम चल जाएगा। तो ये कंप्लीटली डिपेंड करता है कि आप किस तरीके के पोस्ट लिखते हो, कुछ डिफरेंट सोच के लिखते हो या नहीं लिखते हो, ये सब डिपेंड करता है, ठीक है। तो ये सब कैसे क्या है मैं आपको दिखाता हूँ। एक और चीज़ दिखाऊंगा, एक वेबसाइट का एग्जांपल लेता हूँ, learn C B S C dot in. आप लोग इस वेबसाइट को विजिट कर सकते हो अपने मोबाइल पे। बहुत ही सिंपल वेबसाइट है, class tenth, eleven, twelfth, nine, eight ये लोगों का नोट्स वगैरह बांटता है ये वेबसाइट फ्री में, ठीक है। नोट्स मतलब क्या, जो हम लोग क्वेश्चन आंसर्स वगैरह, फिर बहुत सारे चीज़ जो होते हैं ये सभी, तो नॉर्मल सा चीज़ है यार। स्कूल एजुकेशन, कॉलेज एजुकेशन के कंटेंट्स को ये लोग डालता है, जस्ट बुक से उठा के या कहीं से भी उठा के या अपनी भाषा में लिख के, और कुछ नहीं, ठीक है। सिंपल सा चीज़ है। अब आपको यहाँ पे देखने वाली बात है कि इस वेबसाइट में 36.6 मिलियन ट्रैफिक है। आपको और एक चीज़ दिखाता हूँ, जैसे ये नवंबर मंथ का शो हो रहा है 40 मिलियन, दिसंबर में 39 मिलियन, और अभी हाल फिलहाल में जनवरी का शो हो रहा है। मैं इस वीडियो को फरवरी 2023 में बना रहा हूँ, तो ये जनवरी 2023 में दिख रहा है 36.6 मिलियन, यानी कि 360 लाख विजिटर, ठीक है, 360 लाख विजिटर्स, यानी कि 360 को अगर हम लोग 30 से डिवाइड करते हैं, मतलब एक महीना में 360 लाख विजिटर और दिन का 12 लाख विजिटर, एक महीना में अगर डिवाइड कर दिया हम लोग दिन का 12 लाख, तो जहाँ पे मैं आप लोगों को 1000 में चार डॉलर दिखा रहा था ना, तो आप सोच के देखो कि मतलब क्या ही मैं आपको बोलूँ, बारह लाख अगर विजिटर आता है तो आप खुद सोच के देखो, यहाँ पे हिसाब लगाना मुश्किल है, ठीक है। लेकिन मैं आपको लमसम इनका जो इनकम अगर देखोगे आप, हिसाब करोगे आप, तो आपको ये पाँच लाख आराम से बीस हज़ार इंडियन रुपीज़ पर डे, आराम से मिनिमम बीस हज़ार रुपीज़ इंडियन रुपीज़ आपको पर डे मिलेंगे ही मिलेंगे, ठीक है। तो बीस हज़ार पर डे अगर होता है, देखो क्योंकि ये ऑफलाइन बिजनेस तो है नहीं कि आज दुकान अच्छा रहा, आज बाज़ार अच्छा रहा, कल अच्छा नहीं रहेगा। यहाँ पे आपको पर डे हर दिन आपको आंख मूंद कर पैसा मिलते जा रहा है, बीस हज़ार रुपये भी मान के चलते हैं तो सालाना थ्री सिक्सटी फाइव डेज़ में हमें सेवेंटी थ्री लैक्स देखने को मिल रहा है, ठीक है। आप समझ सकते हो कितना स्ट्रांगली ये प्लान है, कितना स्ट्रॉन्ग चीज़ है ये। एक बार हम लोग अगर मेहनत करना स्टार्ट करते हैं ना, देखो ये basically website N C R T solutions, R D Sharma नाम का एक ऑथर है, उसका बुक का सॉल्यूशंस वगैरह बांटता है, मैथ, मैथमेटिक्स, इंग्लिश, बायोलॉजी, ये सब, ठीक है। तो ये सब ही है गाइस, ज़्यादा कुछ है नहीं, रॉकेट साइंस तो बिल्कुल नहीं है यहाँ पे। सिंपली आप लोग भी अपना कोई छोटा वेबसाइट चला सकते हो। आपको 36 मिलियन ट्रैफिक नहीं चाहिए, आपको महीना का एक लाख से तीन लाख भी ट्रैफिक मिल गया ना तो आप काफ़ी कमाओगे, काफ़ी, और घर बैठे कमाओगे। दिन में कुछ काम खास करना भी नहीं है, दो तीन घंटा आपको नोट्स वगैरह लिखना है अपने ब्लॉग पे एंड आप कमाओगे। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ है वो है टाइम। हमें टाइम देना होगा हमें इन सब चीज़ों में। और मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप बस दिन रात यही करो, आप अपना काम भी करो और साइड से ये सब लिखते जाओ हर दिन, तो ये हो जाएगा। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ कि वेबसाइट कैसे बनाते हैं, उस पर इनिशियल ट्रैफिक कैसे ला सकते हैं, क्योंकि मैंने आपको बताया कि शुरू शुरू में एक महीना दो महीना आपको किसी भी तरह का ट्रैफिक देखने को नहीं मिलेगा। तो आप उस टाइम क्या कर सकते हो, अपने दम पर कुछ इनिशियल ट्रैफिक ला सकते हो, जिससे गूगल वगैरह, बिंग वगैरह सर्च इंजन्स को थोड़ा सा समझ में आए आपका वेबसाइट कि आपका वेबसाइट इंटरनेट में अवेलेबल है, ठीक है। एंड उसके बाद वो धीरे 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 करके आपको ट्रैफिक देते जाएगा और अनलिमिटेड ट्रैफिक देगा, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, कैसे वेबसाइट बनाते हैं वो सीखते हैं। इंट्रोडक्शन वाला पार्ट तो बहुत बड़ा हुआ, मुझे पता है, शायद कोई देख भी नहीं रहा होगा अभी तक ज़्यादातर आदमी। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं एंड मैं तो चाहूँगा कि आप लोग भी थोड़ा सा मेहनत करो, स्टार्ट करो, आराम से आपको प्रॉफिट देखने को मिलेगा।
हे एवरीवन, आज के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। बेसिकली आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को Hostinger में होस्टिंग अकाउंट कैसे खरीदते हैं उसके बारे में बताने वाला हूँ। तो एक एक स्टेप को फॉलो कीजिएगा ताकि आप लोगों को बेस्ट से बेस्ट ऑफर एंड बेस्ट से बेस्ट प्लान मिल पाए। हम लोग डिस्कस करेंगे प्लान्स के बारे में, बट उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप लोग इस वीडियो को यूट्यूब पे देख रहे हो तो आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन में Hostinger होस्टिंग का एक लिंक मिल जाएगा, जो लिंक आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने डाल के रखा था। तो यही लिंक आपको Hostinger में ओपन करना है, ठीक है, मतलब वेबसाइट ओपन करना है Hostinger का इसी लिंक के थ्रू। और अगर यूडेमी देख रहे हो तो यूडेमी में भी आपको अटैचमेंट मिल जाएगा इस वीडियो के नीचे, जहाँ पे आपको इस लिंक को मैं आपको दे दूंगा। ये एक स्पेशल लिंक है जहाँ से आपको ऑफर्स वगैरह मिलेंगे। तो आपको ये लिंक को वहीं से विजिट करना है, चाहे डिस्क्रिप्शन हो या अटैचमेंट हो। मेरे केस में मैंने लिंक को कॉपी करके रखा था, तो यहाँ पे पेस्ट करके आप देख सकते हो Hostinger पे हम लोग आ चुके हैं।
अब देखिए इसमें एक्चुअली आपको जितने भी बेस्ट ऑफर्स होते हैं वो आपको निकल आएगा इस लिंक के थ्रू, इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूँ। लिंक है, ये लिंक कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे एक वेबसाइट ओपन हो जाएगा एंड अब आपको सिंपली क्या करना है, आप देखिए स्टार्ट नाउ पे क्लिक कीजिए एंड यहाँ पे आपको तीन प्लान्स मिलते हैं। सिंगल वेब होस्टिंग जो कि सबसे कम दाम का होता है एंड ये है मोस्ट पॉपुलर यानी कि प्रीमियम वेब होस्टिंग, ये मीडियम दाम का होता है एंड बिजनेस वेब होस्टिंग जो कि सबसे ज़्यादा दाम का होता है। अब आप सोचोगे कम दाम ज़्यादा दाम उससे भी ज़्यादा दाम, ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए बिकॉज यहाँ पे बहुत सारे फीचर्स होते हैं जो आपको थोड़ा सा लुकआउट करना चाहिए। फॉर एग्जांपल ये जो सिंगल वेब होस्टिंग है इसमें एक ही वेब वेबसाइट को आप होस्ट कर पाओगे। अगर मान लीजिए आप एक वेबसाइट में सक्सेसफुल हो चुके हो एंड आपको दूसरा कोई बनाना है या कोई और का वेब होस्ट वेबसाइट आपको होस्ट करना है तो आप नहीं कर सकते। इसमें जस्ट एक ही वेबसाइट आप होस्ट कर सकते हो एंड बहुत ही ख़राब इसका फीचर्स है। जबकि नेक्स्ट में आप देख सकते हो इन फीचर्स को जो कि आपको यहाँ पे कंपेयर करके देखने को मिल जाएगा। इसमें आप लोग हंड्रेड अप टू हंड्रेड वेबसाइट्स को होस्ट कर सकते हैं एंड भले आपका आप ज़्यादा से ज़्यादा पाँच वेबसाइट करोगे और कितना करोगे, लेकिन आप 90 95 वेबसाइट किसी और का होस्ट कर सकते हो एंड उनसे आप चार्ज ले सकते हो मंथली बेसिस पे। तो आपका एक तो अपना वे, अपना वेबसाइट चलेगा और दूसरा आप किसी से रेंट भी ले सकते हो। ओके, तो यहाँ पे हंड्रेड जी बी का एस एस डी स्टोरेज मिलता है जो कि काफ़ी होता है, हमें ज़्यादा एस एस डी स्टोरेज का ज़रूरत पड़ेगा नहीं वेब होस्टिंग वगैरह में। एंड 25,000 विजिटर मंथली आपको मिलेगा पर वेबसाइट पे। तो ये आपको ज़्यादा सोचना नहीं है, आप सोचेंगे कि पच्चीस हज़ार तो मेरा हो जाएगा, उससे भी ज़्यादा विजिटर आएगा, तो डोंट वरी, उससे भी ज़्यादा विजिटर ये वेबसाइट ले पाएगा, बट कहीं ना कहीं मतलब आराम से ले पाएगा आपका पच्चीस हज़ार विजिटर मंथली से ज़्यादा ही ले पाएगा। लेकिन ये लोग ऐसे ही एक प्लान वाइज देते हैं। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो एक लाख विजिटर मंथली। ओके, तो इससे ज़्यादा भी आएगा तो कोई दिक्कत नहीं है, आराम से आपका वेबसाइट हैंडल करेगा, डोंट वरी। और राइट, तो यहाँ पे और भी कुछ फीचर्स हैं प्लान से आप देख लेना। यहाँ पे एक बात मैं आपको बताना चाहूँगा और वो ये है कि यहाँ पे फ्री बोनसेस में आप देखोगे फ्री डोमेन, एक आपको डोमेन मिलेगा सेवन फोर्टी नाइन रुपीज़ का, जिसमें dot com dot in domains available होंगे, जो कि सिंगल में नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हो फ्री डोमेन में कट है एंड बाकी में है। तो अभी हम लोग देखेंगे एक वेब होस्टिंग को चूज़ करके। मैं आपको रिकमेंड करूंगा डेफिनेटली अगर आप बिगिनर भी हो ना तो आपको प्रीमियम वेब होस्टिंग ही सिलेक्ट करना चाहिए। आपको उस तरीके से बजट रखना पड़ेगा, अदरवाइज अगर आपके पास बजट नहीं है तो प्लीज़ थोड़ा सा एक दो अपने दोस्तों से और, बात कीजिए और दोनों तीनों मिलके इन चीज़ों को साथ कीजिए, तब जाके आपको ज़्यादा बजट लगेगा नहीं, एक एक जन पे लोड नहीं पड़ेगा। एंड दो तीन जन मिलके अगर आप करोगे, अगर इन, इन्वेस्टमेंट करोगे दो तीन जन मिलके, तो आप लोग आगे भी बहुत अच्छा पैसा कमाओगे दो तीन जन मिलके। और राइट, ये तो बात हो गया कि आपको कैसे लेना है। आप अगर ले सकते हो तो कोई बात नहीं, आराम से लीजिए। 69 वाला मत लीजिए, सिंगल वेब होस्टिंग बहुत ही बेकार है। अब मैं आपको और भी कुछ चीज़ें बताऊंगा, डोंट वरी। यहाँ पे सिंपली ऐड टू कार्ट पे मैं क्लिक करता हूँ एंड मैं आपको दिखाता हूँ कि इसके बाद का क्या है एक्चुअली।
ये ना one forty nine rupees per month ये मंथली ऑफर है, सेव सेवेंटी वन परसेंट। लेकिन कब वो मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए नेक्स्ट पेज ओपन हो रहा है। ओके, तो अगर आप 48 मंथ यानी कि चार साल के लिए ले रहे हो तब वन फोर्टी नाइन रुपीज़ आपको लगेंगे मंथली। अदरवाइज इस प्लान का जो प्रीमियम वेब होस्टिंग वाला जो प्लान है ना, जो हम लोगों ने चूज़ किया है, उसका एक एक महीना का रेंट है five nineteen rupees, five hundred nineteen rupees. तो जितना ज़्यादा आप खरीदोगे, जितना ज़्यादा दिनों के लिए, उतना ही ज़्यादा आपको डिस्काउंट मिलेगा इन लोगों के तरफ से। जैसे कि आप एक साल के लिए खरीदोगे तो ये प्लान पाँच सौ उन्नीस वाला प्लान दो सौ उनतीस रुपया में मिलेगा, टू ट्वेंटी नाइन में। एंड अगर आप दो साल के लिए खरीदोगे तो ये टू ट्वेंटी नाइन नहीं, वो ये वन नाइन्टी नाइन में मिलेगा। एंड अगर आप चार साल के लिए जो मैक्सिमम होता है, अगर आप चार साल के लिए खरीदोगे तो ये प्लान आपको पाँच सौ उन्नीस वाला प्लान वन फोर्टी नाइन करके पड़ेगा। लेकिन इसमें क्या है कि आपको ज़्यादा अमाउंट लगेगा एक साथ। तो देखो यार, मैं तो रिकमेंड करने वाला हूँ कि आपको थोड़ा सा सोचना चाहिए इस बारे में, कितना ही लगेगा, ज़्यादा से ज़्यादा आठ हज़ार रुपये लगेगा। एक बजट मैं आपको हमेशा बता रहा हूँ, एक बजट आपको रखना पड़ेगा एंड आपको फ़ायदा डेफिनेटली होगा। आठ हज़ार मतलब सौ डॉलर, ठीक है, सौ डॉलर। और सौ डॉलर आप जानते हो मिनिमम एडसेंस में सौ डॉलर इनकम हो जाएगा तो आपका पेमेंट मिल जाएगा। तो शुरू शुरू में दो तीन महीना में अगर आप अपना वेबसाइट को उतना पॉपुलर नहीं कर पाए या सौ डॉलर नहीं कर पाए, दो तीन महीना में बहुत मैक्सिमम आदमी नहीं कर पाता है। लेकिन आ, मान के चलिए कि जब आपका वेबसाइट या ब्लॉग एक परफेक्ट विजिटर आना स्टार्ट हो जाएगा, तब आपका आराम से ये आठ हज़ार रुपये जो आप लोग लगाओगे वो एक एक महीना में आपका उठ जाएगा और आराम से आप इनकम करोगे। आपको ये भी सोचना चाहिए कि आप एक बार इन्वेस्टमेंट करोगे एट थाउजेंड रुपीज़ का एंड यहाँ पे फोर्टी एट मंथ के लिए आपका वेबसाइट सिक्योर हो जाएगा। आपको किसी भी तरह का पेमेंट नहीं करना है, सिंपल आपको चार साल के लिए आपका वेबसाइट मिल जाएगा। आप एक साल दो साल रगड़ के मेहनत करो और उसके बाद तो आप लोग आराम से इनकम करोगे। एक सौ डॉलर कहीं नहीं गया, हमेशा हज़ार दो हज़ार डॉलर का आपको टारगेट रखना है मंथली एंड वो आपका आराम से हो जाएगा। जबकि यहाँ पे सौ डॉलर यानी कि आठ हज़ार करीबन कुछ आता है, ज़्यादा नहीं आता है। ओके, तो यहाँ पे आपको देखिए ये 149 में 48 मंथ के लिए मैंने चूज़ कर लिया and free domain for first year. ये कब मिलेगा आप देखिए, अभी मैं दिखा रहा हूँ आपको। तो यहाँ पे ना आपको जीमेल में जाना है एंड आपको अपना ईमेल आईडी कॉपी कर लेना है। तो मेरे केस पे मैं यहाँ पे ईमेल आईडी डाल देता हूँ अपना। फेसबुक गूगल से मत करना क्योंकि थोड़ा प्रॉब्लम होता है। आप सिंपली ईमेल आईडी दे देना यहाँ पे। ओके, एंड यहाँ पे आपको कोई भी एक पेमेंट मेथड चूज़ करने से पहले आपको यहाँ पे मैं बता दूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है ये। आठ आठ हज़ार चार सौ चालीस रुपये करीबन आ रहा है, eight thousand four hundred thirty nine rupees कुछ आ रहा है। तो आपको यहाँ पे ना हैव अ कूपन कोड दिख रहा होगा, यहाँ पे आपको एक कूपन कोड देता हूँ जो बहुत ही अच्छा है।
WETRICKS, ठीक है, WETRICKS, देखिए V T R I C K S without space WETRICKS। इसको सिंपली आप लोग अप्लाई कीजिएगा, अच्छे से देख लीजिए, WETRICKS अप्लाई कीजिएगा। यहाँ पे देखिए कूपन अप्लाइड एंड यहाँ पे देखिए कुछ और डिस्काउंट आपको मिलेगा। जो 8,440 या उनचालीस रुपये था वो 7,848 रुपये हो गया, यानी कि आपको करीबन करीबन 500 से 600 रुपये सेविंग हुआ है डायरेक्ट बस इस कूपन कोड के तहत। तो इस कूपन कोड को आराम से आप लोग डालिए एंड आपका यहाँ पे डिस्काउंट देखने को मिलेगा। अब आप कोई, कोई भी एक पेमेंट मेथड से आप ले सकते हो, आ, मतलब पेमेंट कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं आपको हमेशा बोलूँगा कि यहाँ से आप लोग बैक मत कीजिए, एक बार आप लोग ध्यान दीजिए एंड आपका काम बन जाएगा एंड आप लोग आराम से चला पाओगे ब्लॉगिंग, एंड ब्लॉगिंग में बहुत पैसा है। तो गूगल पे सिलेक्ट करता हूँ मेरे केस में, सबमिट सिक्योर पेमेंट पे क्लिक करता हूँ। थोड़ा सा आपको वेट करना है क्योंकि यहाँ पे इन लोगों का पेमेंट सिस्टम थोड़ा सा स्लो हो रहा है बिकॉज बहुत कोई पेमेंट करता है। तो यहाँ पे बाय विथ गूगल पे पे क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से मुझे दिख रहा है, ऐड न्यू कार्ड और डेबिट कार्ड। अब यहाँ पे गूगल पे में ऐसा क्यों पूछ रहा है मुझे नहीं पता, बट यहाँ पे मैं कट करता हूँ, ओके। एंड यहाँ पे सिंपली यूपीआई को चूज़ करता हूँ, मतलब मैं यूपीआई से पेमेंट करने का ट्राई करता हूँ। चलिए, और पेमेंट अमाउंट है seven thousand eight hundred forty eight rupees. तो यहाँ पे फ़ोन नंबर एक डाल देते हैं और यूपीआई आईडी डाल देते हैं। तो देखिए यहाँ पे यूपीआई आईडी अगर आप दोगे तो थोड़ा सा वेट करना, यहाँ पे कंटिन्यू बटन शो होने लगेगा। एंड फिर से एक बार देख लेते हैं, ये कुछ इस तरीके का 7,848 करीबन करीबन seven thousand eight hundred fifty rupees लग रहा है 4 साल के लिए, जो कि डेफिनेटली एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। तो यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे आप देखिएगा पे यूजिंग यूपीआई शो हो रहा है। तो यहाँ पे या तो आप क्यूआर कोड को स्कैन करके कर सकते हैं या फिर आप सिंपली मैनुअली इसमें पेमेंट कर सकते हैं। तो चलिए क्यूआर कोड के थ्रू ही कर लेता हूँ, फटाफट हो जाएगा। तो जो भी क्यूआर कोड दिखेगा सबको अलग अलग दिखेगा, ध्यान रखिएगा। तो आपका में जो भी क्यूआर कोड दिखेगा उसमें आप स्कैन करोगे एंड आपका हो जाएगा। एंड मेक श्योर कि आप उसी यूपीआई आईडी से करो जो आपने ऑलरेडी डाला। चलिए मैं पेमेंट प्रोसीड कर रहा हूँ यहाँ से अपने मोबाइल से, यूपीआई पिन डाल रहा हूँ फटाफट एंड ये हो चुका है। अब थोड़ा सा वेट करेंगे, मेरा पेमेंट आ, हो चुका है यहाँ से। एंड आप देख रहे हो स्क्रीन पे भी आ, मुझे कुछ ऐसा शो हो रहा था। ओके, तो वेट करना है, किसी भी तरह का बैक नहीं करना है, आपका पेज खुद ब खुद ऐसे करके रिडायरेक्ट रिफ्रेश होगा। तो देखिए यहाँ पे पासवर्ड अब मांग रहा है, तो एक पासवर्ड हम लोग बना लेंगे। जो ईमेल आईडी दिए थे ना वही ईमेल आईडी रहेगा हमारा अकाउंट लॉगिन करने के लिए। एंड यहाँ पे पासवर्ड मांगा जा रहा है, जो हम लोग पासवर्ड सेट कर लेते हैं।
तो यहाँ पे देखिए one number one symbol one lower case one upper case, use eight to fifty character, only Latin letters. और राइट, तो यहाँ पे कंफर्म कर लेते हैं। Account password was change successfully. अब यहाँ पे क्या आ रहा है आप देखिए, अच्छे से देखिए। Hello, help us provide the perfect experience for your, for you by answering few questions. Okay, start now पे क्लिक करेंगे। Who are creating the website for, I am creating it for myself. ये सब सर्वे है, ठीक है, ज़्यादा कुछ नहीं है। आप लोग देना है तो दे दोगे या फिर स्किप का बटन है यहाँ पे दे देना। नो um, थैंक्स, क्योंकि ये तो मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से कैसे ब्लॉग बनाना है वगैरह वगैरह। और राइट, तो यहाँ पे क्रिएट अ न्यू वेबसाइट पे क्लिक करेंगे एंड ये सबको चूज़ नहीं करना है, आपको चूज़ करना है wordpress, जो कि सबसे ज़्यादा अच्छा है। और राइट, यहाँ पे हमें वो कॉमर्स वगैरह अभी कुछ नहीं करना है, डोंट वरी। यहाँ पे हम लोग पासवर्ड देंगे जो हम लोग wordpress में रखेंगे। ओके, तो दे सकते हैं एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। तो जो फ्री डोमेन था हमारे पास वो हमें क्लेम करने का यहाँ पे ऑप्शन मिल रहा है, आप देख सकते हो, claim a free domain, get a new domain. तो यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे आप एंड यहाँ पे एक डोमेन जो आपको ऑलरेडी सोच के रखना है एंड ढूंढ के रखना है कि आपका डोमेन क्या होगा क्या नहीं होगा। तो यहाँ पे हमें डोमेन चूज़ करने का ऑप्शन मिल रहा है, तो एक डोमेन हम लोग जो ऑलरेडी देख के रखे हैं वो ले लेंगे, सर्च करेंगे, डॉट इन है यहाँ पे, आप लोग चेंज कर सकते हो। तो यहाँ पे डोमेन इज़ अवेलेबल से हो रहा है, कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे your domain installed C M S WordPress और यहाँ पे ईमेल आईडी आ रहा है, तो फिनिश सेटअप पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे कंट्री हमें चूज़ करना है जो कि इंडिया सिलेक्ट करेंगे, पर्सनल या कंपनी। तो मैं रिकमेंड करूँगा जो भी है पर्सनल कीजिएगा। नेक्स्ट स्टेप में कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपसे मांगा जाएगा, तो यहाँ पे फुल नेम हमें डाल देना है। डाल दिया है, फिनिश रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कीजिए। जो भी डिटेल आप लोग डालोगे मेक श्योर कि वो डिटेल सही से आप लोग डालो एंड आपको याद रहे। तो कुछ इस तरीके से शो होगा, इज़ बीइंग रजिस्टर्ड।
में सर्वर टू सर्वर कनेक्ट होने में टाइम लेता है, तो थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो थोड़ा सा वन परसेंट टू परसेंट करके यहाँ पे जो हमारा अकाउंट है वो क्रिएट हो रहा है, हर चीज़ कनेक्ट हो रहा है एक दूसरे के साथ। तो चुपचाप बैठिए आराम से, चाय वाय पीजिए, ये हो जाएगा थोड़ी देर में ही। परसेंट प्रिपेयरिंग डैशबोर्ड, तो इसको हम लोग रिफ्रेश कर देते हैं फाइनली, बिकॉज हमारे जो जीमेल है उसमें ऑलरेडी बहुत सारे मैसेज घुस चुके हैं, तो इसको एक बार रिफ्रेश ही कर लेता हूँ मैं फिर से। एंड यहाँ पे फिर से ये शो हो रहा है वन परसेंट टू परसेंट, तो अब देखते हैं, अब हो जाना चाहिए, वेट करेंगे फिर से। तो देखिए यहाँ पे मैं एक बार अपना जीमेल शो करता हूँ, जहाँ पे पेमेंट सक्सेसफुल का हमें ईमेल आ चुका है एंड उसके बाद पेमेंट रिसीव जो Hostinger कंफर्म किया है वो भी आ चुका है, ठीक है। And your password has been change, create an amazing WordPress blog. तो एक बार ट्राई करते हैं, वो तो ओपन नहीं हो रहा है, वो वैसे ही रह जा रहा है, तो डोंट वरी, हम लोग Hostinger में सीधा आके अपना अकाउंट लॉगिन करके देखते हैं क्या डैशबोर्ड हुआ कि नहीं। तो आप देख सकते हो हमारा जो डैशबोर्ड है वो हो चुका है, है। और हमें जो ये वाला शो हो रहा था, एक मिनट, ये वाला, अब इसका कोई ज़रूरत नहीं है, इसको हम लोग कट कर सकते हैं। यहाँ पे जो डैशबोर्ड है हमारा बेसिकली वो आप देख सकते हो वो प्रिपेयर हो चुका है होस्टिंग, एंड यहाँ पे डोमेन शो हो रहा है, यहाँ पे होस्टिंग शो हो रहा है। आप सिंपली सी पैनल को मैनेज कर सकते हो मैनेज पे जाके। ओके, तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे देखते हैं ये जो डोमेन है हम लोगों का काम कर रहा है कि नहीं। तो वर्डप्रेस को इंस्टॉल करना पड़ेगा, उसके लिए देखिए क्या करना पड़ेगा। सिंपली इंग्लिश पे आप लोग क्लिक कीजिए, कंटिन्यू पे क्लिक कीजिए। तो अब देखिए इसको मैनुअली इंस्टॉल करने को बोला जा रहा है, तो मैनुअली नहीं, मैं आपको ऑटोमेटिकली इंस्टॉल करके पहले एक बार इसको ना रिसेंट पे शो हो रहा है, तो कंफर्मेशन ईमेल एक है वो थोड़ा सा हो जाए, पहले कंफर्म कर लेते हैं। तो यहाँ पे ईमेल आ चुका है, तो यहाँ पे वेरीफाई ईमेल पे मैं क्लिक कर लेता हूँ। इससे क्या होगा, अकाउंट हम लोगों का वेरीफाई हो जाएगा एंड उसके बाद हम लोग जो भी काम करेंगे वो अच्छे से रहेगा तब। ओके, तो हमारा अकाउंट हो चुका है एंड यहाँ पे कुछ इस तरीके से शो हो रहा है। तो प्रीमियम शेयर्ड होस्टिंग यहाँ पे आप देख सकते हो, तो इसको ही मैनेज करना है हमें। एंड ये हमारा डोमेन नेम शो हो रहा है, ज़्यादा ध्यान मत दीजिए क्योंकि ये मैं क्लाइंट के लिए बना रहा हूँ। ओके, तो यहाँ पे अब आ चुका है, तो कुछ इस तरीके से दिख रहा है।
ओके, बहुत तरीके के CMS होता है। CMS क्या होता है, एक तरीके का सॉफ्टवेयर मान के चलो, ठीक है। ई कॉमर्स, जुमला, अदर, अदर में बहुत सारे मिलेंगे। तो यहाँ पे सिंपली ज़्यादा माथा खराब करना ही नहीं है हमें, सिंपली wordpress जो कि नंबर वन मेरे ख्याल से है CMS इन सब मामले में, तो उसको सिलेक्ट करेंगे क्योंकि wordpress से ही अपना वेबसाइट डिज़ाइन करना बहुत ज़्यादा ईजी है। सिंपली सिलेक्ट करेंगे। चलिए सिलेक्ट करने के बाद वेबसाइट का टाइटल हिरनपुर डॉट इन, इसमें डॉट वगैरह कुछ लगेगा नहीं, तो सिंपली हिरनपुर लिखते हैं फ़िलहाल के लिए। एडमिनिस्ट्रेटर ईमेल, तो यहाँ पे भैया ईमेल दे सकते हो आप लोग, जिसमें आप लोग अपडेट चाहते हो, तो यहाँ पे फ़िलहाल डाल देते हैं। अब यहाँ पे देखिए मेन पार्ट ये है एडमिनिस्ट्रेटर यूज़र नेम और पासवर्ड। तो ये वैसा ही यूज़र नेम पासवर्ड चूज़ कीजिएगा जो आपको याद रहे, ये हमेशा आपको ज़रूरत पड़ेगा, जब भी आप अपने वेबसाइट को ओपन करोगे इसका ज़रूरत पड़ेगा। चलिए एडमिनिस्ट्रे-, एडमिनिस्ट्रेटर यूज़र नेम, इसमें हम लोग अपना यूज़र नेम कुछ भी दे सकते हैं। <clears throat> ओके, एंड यहाँ पे एक पासवर्ड आप लोग चूज़ कर लेना, यहाँ पे स्टार आपको शो हो रहा होगा, तो ये मैं आपको दिखा नहीं सकता, आप लोग भी अपने मन से दि-, अ, कर लेना। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। अ, यहाँ पे मुझे सेव करने को बोला जा रहा है, मैं सेव कर लेता हूँ। यहाँ पे ये सब में छेड़खानी करने का कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। सिंपली इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे, थोड़ा सा वेट करेंगे, ज़्यादा देर नहीं लगता ये सब चीज़ में। ओके, तो आपके आंखों के सामने में ही हो रहा है जो हो रहा है। ऑलराइट, तो देखिए हमारा जो वेबसाइट है उसमें wordpress अब इंस्टॉल हो चुका है। थोड़ा सा ध्यान देने वाली बात यह है कि हमें एक बार फ्लश कैश, कैश पे क्लिक करना है, ठीक है। फ्लश करना है हमें कैश मेमोरी को अपने वेबसाइट से पहले। ऑलराइट, तो यहाँ पे आप शो हो रहा है कैश क्लियर्ड सक्सेसफुली। अगर आप लोग कभी भी इन फ्यूचर मेंटेनेंस मोड में रखना चाहते हो तो इसको एनेबल करना है, फिर जब भी हटाना चाहते हो डिसेबल करना है। ये सब ऑप्शन आगे आगे आपको समझ में आएगा। अब इसमें एक चीज़ ध्यान देने वाली बात ये होता है कि आपको स्पीड एंड सिक्योरिटी के नीचे जो एसएसएल सर्टिफिकेट दिख रहा है ना, वो इम्पॉर्टेंट है। ओके, अ, तो देखते हैं यहाँ पे इंस्टॉल पे क्लिक करने के बाद क्या होता है, क्योंकि कुछ देखिए यहाँ पे जो इंस्टॉल करने का ऑप्शन आ रहा है इंस्टॉल एसएसएल, तो यहाँ पे देखिए एसएसएल इज बीइंग इंस्टॉल्ड। तो देखिए अब मैं आपको बताना चाहूँगा एक इंपॉर्टेंट बात कि बहुत सारे ऐसे वेब होस्टिंग होते हैं अलग-अलग कंपनी जो आपको एसएसएल फ्री में नहीं देता है, बट इसका ज़रूरत बहुत ज़्यादा है। बिना एसएसएल का वेबसाइट बनाओगे तो कभी काम नहीं आएगा, ना वो गूगल सर्च में अच्छे से आएगा और ना ही लोग विजिट करेगा आ, आके। तो एसएसएल इंस्टॉल यहाँ पे देखिए फ्री में बहुत ही आसानी से हो गया, ठीक है। अगर आप कोई और वेब होस्टिंग कोई और कंपनी का लेते तो हो सकता है उसको आपको ख़रीदना पड़ता अलग से। अब ये भी बात है कि जैसे कि बिजनेस वेब होस्टिंग मेरा प्लान है या प्रीमियम वेब होस्टिंग में, इन दोनों में शायद एसएसएल फ्री में देता है, बट सिंगल में देता है कि नहीं देता है नहीं मालूम। फिर आप फिर एक बार चेक कर लेते हैं, डोंट वरी। अब यहाँ पे हमारा काम हो चुका है, राइट। तो चलिए इसको ना फिर से एक बार विजिट करता हूँ, देखता हूँ कुछ हुआ है कि नहीं चेंजेस। तो ऑब्वियसली हमारा जो दिख रहा था यहाँ पे Hostinger का डिफ़ॉल्ट पेज वो अभी ये वाला दिख रहा है, ठीक है। तो यानी कि ये वाला आपको अगर दिख रहा है तो यानी कि आपका जो वेबसाइट है वो वर्डप्रेस इंस्टॉल हो चुका है आपके वेबसाइट में, प्राउडली पावर्ड बाय वर्डप्रेस, ठीक है। यानी कि वर्डप्रेस में अब आपका वेबसाइट आ चुका है। अब हम लोग डिज़ाइन कर सकते हैं। कैसे डिज़ाइन करना है ये तो मैं अलग मॉड्यूल पे बताऊंगा। फिलहाल इस मॉड्यूल पे इतना ही था कि आप लोगों को अपने वेबसाइट में किस तरीके से वर्डप्रेस इंस्टॉल करना है, राइट। कैसे अपने डोमेन और होस्टिंग को कनेक्ट हो जाने के बाद किस तरीके से वर्डप्रेस को इंस्टॉल कर लेना है अपने वेबसाइट पे। इसके बाद हम लोग डिज़ाइन वगैरह शुरू करेंगे। ओके, तो फाइनली हम लोगों ने अपना वर्डप्रेस को इंस्टॉल कर लिया है, होस्टिंग वगैरह सब कुछ कंप्लीट है एंड यहाँ पे हम लोग अपने वेबसाइट पर आ चुके हैं। तो आप देख सकते हो जो वेबसाइट हम लोगों का इंस्टॉल हम लोग करेंगे बेसिकली उस वेबसाइट का यूआरएल मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, अगर मान लेते हैं कि हमारा वेबसाइट कुछ ऐसा है, ऐसा दिखेगा शुरू शुरू में, क्योंकि इस वेबसाइट में किसी भी तरीके का थीम नहीं है अभी, तो कुछ ऐसा ही दिखा दिखाई देगा हमें। तो ये बहुत ही बेकार सा है, तो इसको हम लोग अब डिज़ाइन करेंगे अपने वेबसाइट को। तो शुरू शुरू में वर्डप्रेस इंस्टॉल करने के बाद कुछ ऐसा दिखाई देता है, आप देख लो। तो देखिए, जो भी यूआरएल है आपके वेबसाइट पर, आपको सिंपली अपने यूआरएल के बाद स्लैश देना है एंड ऐसे करके आपको टाइप करना है डब्ल्यू पी हाइफन एडमिन, ठीक है। तो जो भी यूआरएल है उसके बाद स्लैश डब्ल्यू पी एडमिन दीजिएगा। तो इसके बाद आपको एडमिन का डैशबोर्ड मिल जाएगा। अब यहाँ से मैं आपको अच्छे से दिखाता हूँ। तो यहाँ से आपको एडमिन का डैशबोर्ड मिल जाएगा। बेसिकली जो भी आपने वर्डप्रेस इंस्टॉल किया था उस टाइम जो भी यूज़र नेम पासवर्ड डाला था वो आप डाल सकते हो। यूज़र नेम के बदले आप ईमेल एड्रेस भी डाल सकते हो, बट जो यूज़र नेम पासवर्ड आपने डाला था इंस्टॉल करने के टाइम वो वो डाल के आप लोग सिंपली लॉगिन कर सकते हो। तो देखिए यहाँ पे हमारी जो वेबसाइट है कुछ इस तरीके से लॉगिन हो चुका है। अब देखिए आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये बेसिकली वर्डप्रेस का डैशबोर्ड ऑप्शन है एंड यहाँ पे एक Hostinger का ऑप्शन दिख रहा है। तो इसमें हमें किसी भी तरीके का काम नहीं करना है। सबसे पहले आप क्या कीजिए, देखिए मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आप जाइए प्लगइन्स पर। प्लगइन्स के प्लगइन्स पर जाने के बाद यहाँ पे हम लोग सिलेक्ट ऑल पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे हम लोग ये जो लाइट स्पीड कैश है इसको हम लोग डीसिलेक्ट करेंगे, यानी कि इसको सिलेक्ट नहीं करेंगे, बाकी इन सबको सिलेक्ट करेंगे। एंड सिंपली इन सबको सिलेक्ट करने के बाद डीएक्टिवेट पर क्लिक करेंगे एंड अप्लाई करेंगे। तो ये सब अब फटाफट हो जाएगा। फिर से एक बार सिलेक्ट कर लेंगे एंड ये जो लाइट स्पीड कैश है इसको हम लोग डिसलेक्ट कर देंगे एंड बल्क एक्शन में जाकर सिंपली डिलीट पर क्लिक करके अप्लाई करेंगे एंड यहाँ पे ओके दबाएंगे। तो देखिए यहाँ पे हमारे जितने भी प्लगइन्स थे वो अब चले गए हैं। अब इस पेज को रिफ्रेश करने के बाद आपको कुछ इस तरीके का देखने को मिलेगा, सिर्फ एक ही प्लगइन हमें देखने को मिलेगा। ये मैंने सबसे पहले इसलिए किया क्योंकि हम लोग अपने वेबसाइट पर किसी भी तरीके का आलतू फालतू चीज़ रखेंगे नहीं। जितने आलतू फालतू चीज़ आप लोग रखोगे उतने ही ज़्यादा आपका वेबसाइट स्लो होता जाएगा, ठीक है। इस बात को आप लोग ध्यान दीजिएगा। अब हम लोग और भी कुछ बेसिक चेंजेस करते हैं। सबसे पहले तो देखो डैशबोर्ड का ऑप्शन छोड़ के पोस्ट वाले ऑप्शन पे चलते हैं एंड यहाँ पे एक हेलो वर्ल्ड करके एक पोस्ट है जो डेमो पोस्ट होता है, इसको हम लोग ट्रैश पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद कैटेगरीज का ऑप्शन है, ऐड न्यू का ऑप्शन है, उसको अभी अवॉइड करिए। कैटेगरीज का ऑप्शन है, यहाँ पे एक ही कैटेगरी अनकैटेगराइज्ड होगा, ठीक है। टैक्स का ऑप्शन है, यहाँ पे किसी भी तरीके का नहीं है, होगा तो आप लोग डिलीट कर दीजिए। मीडिया का ऑप्शन है, तो मीडिया भी अभी किसी भी तरह का नहीं होगा बिकॉज ये हमारा नया वेबसाइट है। एंड यहाँ पे हम लोग जाएंगे पेजेस पे, तो कुछ दो पेजेस हमें देखने को मिलेगा। सिंपली सिलेक्ट ऑल करके बल्क एक्शन में जाके मूव टू ट्रैश करके अप्लाई। तो यहाँ पे जो भी था हम लोग बेसिकली अपने वेबसाइट को क्लीन अप कर रहे हैं शुरू शुरू में, उसके बाद हम लोग अपना ही सब कुछ करेंगे। एंड अपीयरेंस पे चलने के बाद आपको यहाँ पे तीन थीम देखने को मिलता है, तो इस चीज़ को भी मैं आपको अच्छे से समझाना चाहूँगा। तो देखिए गाइस, यहाँ पे हमें तीन थीम, तीन थीम देखने को मिल रहा है। बेसिकली जो थीम्स होते हैं ये हमारे वेबसाइट के डिज़ाइंस होते हैं जो हम लोग वेबसाइट में डिज़ाइन करते हैं। फॉर एग्जांपल ये 2023 थीम नाम का अप्लाई किया हुआ है, आप देख सकते हो एक्टिव है। तो इसको मैं आपको दिखाता हूँ, हमारा जो वेबसाइट है वो कुछ इस प्रकार के दिख रहे हैं, ठीक है। तो आप देखिए यहाँ पे, तो अब मैं आपको दूसरा कोई थीम फॉर एग्जाम्पल ये वाला मैं एक्टिवेट करके दिखाता हूँ। तो इसके बाद आप देखिए हमारा वेबसाइट कैसा दिखेगा, इसको रिफ्रेश कर लेते हैं। तो आप देखिए हमारा थोड़ा वेबसाइट का लुक चेंज हो गया, ठीक है। तो बेसिकली ये जो थीम्स होते हैं हमारे वेबसाइट्स के ही पार्ट होते हैं, वेबसाइट के लुक्स के पार्ट होते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। इस चीज़ को मैं फ़िलहाल के लिए अवॉइड करता हूँ और इसको एक्टिवेट करता हूँ जो शुरू में था, जो ऑलरेडी था। तो इस दो थीम को हम लोगों का वैसे भी कोई काम का नहीं है, तो फिलहाल मैं इसको डिलीट कर दूंगा यहाँ से। मैंने आपको पहले ही बताया कि आप सबसे पहले एक काम करो, आप वो काम करो जो आपको सबसे पहले करना है, और वो है कि जितना आलतू फालतू चीज़ आपके वेबसाइट पर एक एक करके धराधर करके उठाते जाओ, मतलब डिलीट करते जाओ। तो प्लगइन्स में हमने ऑलरेडी कर दिया है। यूज़र का ऑप्शन में आपको अपना ही यूज़र मिलेगा। यहाँ पे टूल्स सेटिंग ये सब तो फिर जनरल सेटिंग हो गया। तो टूल्स में फ़िलहाल मुझे कुछ नहीं दिखाना है, आगे जाके ज़रूर दिखाऊंगा। सेटिंग का ऑप्शन पे चलिए। सेटिंग का ऑप्शन में जाने के बाद आपको यहाँ पे सबसे पहले जनरल का सेटिंग मिलेगा। तो यहाँ पे आपको साइट का टाइटल दे देना है, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैं दे देता हूँ।
Study demo dot in. अब देखो मैं ये जस्ट डेमो के लिए बना रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे एक टैगलाइन दे सकते हैं हम लोग, जो अपना आप ब्रांड का या अपना वेबसाइट का टैगलाइन आप लोग रखना चाहोगे। ओके, तो ये एक टैगलाइन रख दिया, आप अपना ढंग से रखो, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे फिलहाल हमें किसी भी तरीके का चेंजेस करने का ज़रूरत नहीं है। टाइम जो टाइम जोन जो है यहाँ पे गाइस, यहाँ पे आप लोग सिंपली अपने कीबोर्ड में के ओ एल टाइप करो बिना रुके, एंड यहाँ पे आपको कोलकाता देखने को मिल जाएगा। सिंपली कोलकाता को चूज़ करके सेव चेंजेस पे क्लिक कर दीजिए। ये मेरा इंडियन टाइम जोन है, अगर आप लोग किसी दूसरे कंट्री से देख रहे हो तो आप लोग अपने हिसाब से टाइम जोन डाल देना। ओके, तो यहाँ पे राइटिंग का ऑप्शन मिलता है यहाँ पे, तो राइटिंग में हमें फ़िलहाल कुछ नहीं करना है। रीडिंग का ऑप्शन मिलता है तो रीडिंग में भी कुछ नहीं करना है। ये सब देखो बेसिकली थोड़ा एक्स्ट्रा सेटिंग्स होते हैं जो आपको कंट्रोल देते हैं आपके वेबसाइट पर, तो आप लोग पढ़ पढ़ के चेंजेस कर सकते हो, बट फिलहाल यहाँ पे किसी भी तरीके का चेंजेस करने का ज़रूरत नहीं है। डिस्कशन, मीडिया, आपको यहाँ पे सबसे पहले उसके बाद आपको यहाँ पे आना है परमा लिंक्स पर, क्योंकि ये सब में ज़्यादा कुछ काम नहीं है। अब आपको यहाँ पे देखिए ये सब में से कुछ एक स्ट्रक्चर चूज़ करना है, तो सबसे बेस्ट स्ट्रक्चर होता है पोस्ट नेम, इसको चूज़ कर लीजिएगा। बाकी को भी कर सकते हो, बट कहीं ना कहीं ये वाला अच्छा परफॉर्म करता है एसईओ के माध्यम में। तो सेव चेंजेस पे क्लिक कर लेंगे। फिलहाल हमें और किसी भी तरीके का छेड़खानी नहीं करना है। सिंपली हम लोग चलते हैं डैशबोर्ड के ऑप्शन पे एंड अपने वेबसाइट पर फिर से चलते हैं एंड इस वेबसाइट को रिफ्रेश करते हैं। तो रिफ्रेश करने के बाद गाइस आप देखोगे कि कुछ भी नहीं है हमारे वेबसाइट में फ़िलहाल। तो अब क्योंकि हम लोग एक education website बना रहे हैं तो मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से एजुकेशन कंटेंट डाला जाता है। देखो थीम जो होता है वो सब चेंजेस करने पड़ते हैं, बट मैं इस कोर्स पर आप लोगों को थोड़ा सा दिखाने वाला हूं कि सबसे पहले हम लोग कुछ कंटेंट डाल लेते हैं। फॉर एग्जांपल कुछ पोस्ट डालते हैं, उसके बाद मैं आपको फिर थीम में चेंजेस ला के दिखाऊंगा, तब जाके आपको ज़्यादा अच्छा से समझ में आएगा। ओके, तो क्योंकि हम हम एक एजुकेशन ब्लॉग बनाना सीख रहे थे, जो जनरल टाइप का ब्लॉगिंग है उसके बारे में मैंने अपने यूट्यूब चैनल Ronit Shill पर ऑलरेडी वीडियो बनाया है, आप उस वीडियो को देख सकते हो। अगर आप किसी भी तरीके का ब्लॉगिंग करना चाहते हो तो उस वीडियो को देखिए, उस वीडियो को देखने के बाद आपको समझ में आएगा कि किस तरीके से आप लोग सेम प्रोसीजर है जो मैं आपको इस वीडियो पे दिखाऊंगा, ठीक है। फिलहाल मैं स्टडी मटेरियल्स, एजुकेशन मटेरियल्स का वेबसाइट या ब्लॉग बनाना सिखा रहा हूँ आपको, जैसे कि तो मैं एजुकेशन कंटेंट डालूंगा। अब देखिए एजुकेशन कंटेंट बहुत तरीके के हो सकते हैं, डिपेंड करता है कि आप कौन से एजुकेशन कंटेंट डालना चाहोगे। फॉर एग्जांपल स्कूल वाला अगर कंटेंट डालोगे क्लास वन से लेके क्लास ट्वेल्व तक, क्लास टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ के जो नोट्स होते हैं वो बेसिकली बहुत ज़्यादा देखे जाते हैं, सर्च किए जाते हैं नेट पे, बट उसमें कंपटीशन लेवल भी बहुत ज़्यादा है क्योंकि ऑलरेडी बहुत सारे वेबसाइट चल ही रहे हैं, राइट।
अब देखिए मैं एक सिंपल से सर्च कर रहा हूँ और यहाँ पे आप देखोगे हज़ारों वेबसाइट चल रहे हैं जो कि बड़े बड़े ब्रांड के वेबसाइट हैं, ठीक है। तो इन वेबसाइट, अगर हम लोग इन वेबसाइट से टक्कर लेते हैं, यानी कि फॉर एग्जांपल हमारा जो वेबसाइट है इस वेबसाइट पर हम लोग कुछ ऐसा ही लिखते हैं ये सब कंटेंट, तो ज़रूरी नहीं है कि हमारे वेबसाइट गूगल में आपको रैंक में दिखने को मिले, और क्योंकि गूगल में रैंक नहीं करेगा इतना जल्दी तो फिर हमें ट्रैफिक नहीं मिलेगा, तो वो फिर एक बिना काम का चीज़ हो जाएगा। बट यहाँ पे आपको वही तो ट्रिक है, यही तो आपको समझना है कि आप किस तरीके से कुछ ऐसा यूनिक कंटेंट लिखो जो बहुत कम लोग करते हैं। फॉर एग्जांपल मैं आपको बताना चाहूँगा कि मान लेते हैं करेंट अफेयर्स में हम लोग अगर अपना कोई कंटेंट लिखते हैं, ये सब तो आप लिख ही सकते हो, क्लास टेंथ, क्लास इलेवन, ट्वेल्थ, जो भी आपको लिखना है आप अपने ब्लॉग में डालो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन उसमें क्या है कि उसमें ट्रैफिक नहीं मिलेगा आपको शुरू शुरू में। तो आपको अपने वेबसाइट पर ट्रैफिक लाने के लिए, मतलब लोगों को लेके आने के लिए कुछ हट के सोचना होगा, कुछ करेंट अफेयर्स पे लिखना होगा, तब जाके आप ट्रैफिक ला पाओगे, राइट। तो करेंट अफेयर में देखिए हाल फिलहाल में अभी क्या हुआ है, टर्की में टर्की में अर्थक्वेक आया है। अभी जो मैं ये वीडियो बना रहा हूँ कुछ दिन पहले ही अर्थक्वेक आया था। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स क्या, स्टूडेंट्स को क्या मिल सकता है एग्जाम में, write an essay on Turkey earthquake या ऐसा कुछ ऐसे वैसे लिखने को बोला जा सकता है। तो अगर मैं ये सर्च करता हूँ तो आप देखिए बहुत ही, जैसे कि वेदांतु हुआ, बायजूस हुआ, उन लोगों को आपको नहीं देखने को मिलेगा बिकॉज वो लोग अभी तक ये सब डाले नहीं हैं। एंड बहुत कोई देखो essay on Turkey Turkey and Syria earthquake, तो इस मात्र इस वेबसाइट ने इस एसे ऑन टर्की ऐसे, बाकी आपको जो भी रिजल्ट देखने को मिल रहा है ये ऐसे नहीं लिखे हैं, ये न्यूज़ पोस्ट लिखे हैं, ठीक है। अब देखिए क्योंकि यहाँ पे इस वेबसाइट ने फॉर एग्जांपल कहा गया, हाँ ये जो वेबसाइट है ये थोड़ा बड़ा वेबसाइट नहीं है, get good S A dot com, ये कोई बड़ा वेबसाइट नहीं है, लेकिन फिर भी इसने लिखा है तब जाके इसका गूगल पे दिखाया है और तब जाके हम लोग इसके वेबसाइट में आए हैं। और इसके वेबसाइट में हम लोग आए हैं तो फिर इनके लिए बहुत अच्छा रहा ये चीज़, और हम लोग एक व्यूअर भी हो गए इनके लिए, और हम लोगों का जो रेवेन्यू होगा वो लोगों को मिल जाएगा। मतलब अगर कोई ऐड चलता है इस, इस टाइम तो हम देखिए ऐड चलेगा, मैं आपको दिखाता हूँ। तो गाइस आप देख सकते हो यहाँ पे हमें ऐड देखने को मिल रहा है नीचे में देखिए, ठीक है। तो मान लेते हैं कि यहाँ पे भी ऐड देखने को मिल रहा है, यहाँ पे भी ऐड देखने को मिल रहा है। तो बेसिकली जो वेबसाइट्स होते हैं, जो ब्लॉग्स होते हैं इस तरीके के एजुकेशन के, तो वो लोग इन ऐड के थ्रू ही पैसे कमाते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने गूगल में सर्च किया essay on Turkey and Syria earthquake, तो मैं इस वेबसाइट में आया, ठीक है, गूगल ने मुझे इस वेबसाइट में लेके आया। और मान लेते हैं कि हम लोग कोई इस तरीके के ऐड में क्लिक करते हैं तो फिर क्या होता है, जो education website बनाए हैं, जो इस वेबसाइट को बनाया हुआ है गेट गुड ऐसे, तो उसको रेवेन्यू मिला, उसको कुछ पैसे मिला इस ऐड के बदले, ठीक है। तो बेसिकली ऐसे करके इनकम होते हैं एंड आप इसी चीज़ को समझो।
ओके, तो हम लोग भी बेसिकली कुछ ऐसे लिख सकते हैं क्योंकि ये सब में तो बहुत ज़्यादा ट्रैफिक है। अब देखिए बहुत टाइम क्या होता है, जैसे कॉलेज के एजुकेशन मटेरियल्स बहुत टाइम वेबसाइट पे हमें नहीं मिलते, हमें गूगल पे बहुत कम ही मिलते हैं। तो आप लोग बेसिकली ये भी सर्च कर सकते हो, कुछ ना कुछ तो आपको कंटेंट मिलेगा ही, बट कहीं ना कहीं जब आप लोग इन तरीके के बुक्स को लेके आओगे, कुछ टॉपिक्स को उठा के देखोगे, तब आपको समझ में आएगा कि इंटरनेट में इन तरीके के चीज़ों में कमी है। हम इन तरीके के चीज़ों को अगर अपने वेबसाइट पर लेके आते हैं तो हमें काफ़ी सारे विजिटर मिल सकते हैं। क्योंकि देखो गूगल में ये सब सर्च करने के लिए हज़ारों लाखों लोग बैठे हुए हैं, रोज़ रोज़ हर वक्त कुछ ना कुछ सर्च करते ही रहते हैं। अगर हम लोग जितना लिखेंगे उतना ज़्यादा हमारे वेबसाइट में ट्रैफिक आते रहेगा। आप देख सकते हो ये सब जैसे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इस वेबसाइट ने तो भैया ऑनेस्टली करके रखा है कि जैसे सेकंड सेमेस्टर का है अपडेटेड अपडेटेड शो कर रहा है, एंड यहाँ पे फिफ्थ सेमेस्टर का है, यहाँ पे no update no update show कर रहा है। यानी कि ये जो भी कंटेंट अर्थमेटिक एप्टीट्यूड नाम का एक सब्जेक्ट है फिफ्थ सेमेस्टर में, तो इसमें इनके कोई भी अपडेट्स नहीं है और जो भी अपडेट्स हैं वो यहाँ पे बेसिकली दिया ही नहीं गया है, कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो ये सब मैं आपको वही बताना चाहता हूँ कि एक यूनिक चीज़ों को ढूंढिए, यूनिक चीज़ों में अगर आप अपने वेबसाइट में लिख पाओगे, वेबसाइट पर आर्टिकल डाल पाओगे, तो आपको डेफिनेटली ट्रैफिक देखने को मिलेंगे। ओके, तो जैसे कि मैंने आपको बार बार बता रहा हूँ कि आप उन तरीके के चीज़ों को सबसे पहले लिखें जो इंटरनेट में अवेलेबल ही नहीं है। तो वैसा कुछ एजुकेशन कंटेंट निकालिए, ऐसा बहुत है। मैंने तो यहाँ पे आपको बीबीए का दिखाया, ऐसे बहुत हैं जो एजुकेशन कंटेंट इंटरनेट में बहुत कम अवेलेबल होते हैं। तो जितना आप लोग ये सब लिखोगे उतना ही ज़्यादा आपको फ़ायदा होगा। हम लोग अपने वेबसाइट में अगर पोस्ट लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे वो देख लीजिए। सिंपली पोस्ट का ऑप्शन है, ऐड न्यू पे क्लिक करिए। पोस्ट लिखने से पहले गाइज आपको यहाँ पे एक प्लगइन का ऑप्शन मिलेगा एंड सिंपली ऐड न्यू का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे ऐड न्यू का ऑप्शन मिलेगा तो आपको ये वाला प्लगइन क्लासिक एडिटर अगर आपको सामने में दिख जाता है तो अच्छी बात है, अदरवाइज आप लोग यहाँ से सर्च कर सकते हो। तो इसको ज़रूर से इंस्टॉल कर लीजिएगा, क्योंकि हम लोग जो आर्टिकल लिखेंगे या एजुकेशन पोस्ट लिखेंगे या किसी भी तरीके का अपने वेबसाइट पर पोस्ट लिखेंगे तो हमें इस प्लगइन का ज़रूरत पड़ेगा। तो यहाँ पे सिंपली एक्टिवेट पे क्लिक कर लिए हैं, सिंपली पोस्ट पे चलिए एंड यहाँ पे ऐड न्यू का ऑप्शन है, तो हमें कुछ इस तरीके से ईजी सा देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे टूल बार टूगल इसको हम लोग ऑन कर लेंगे। ऑन करते ही हमें काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं। तो कुछ इस तरीके का पेजेस है ये। अब मैं आपको ये सब बाद में बताऊंगा, बट यहाँ पे ऐड न्यू पोस्ट मतलब हमारा जो हेडिंग है वो क्या रहने वाला है, जो टाइटल है वो क्या रहने वाला है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि हम लोग वो कंटेंट लिखेंगे जो यूनिक हो, जो बहुत ही कम इंटरनेट में लिखा गया हो, वो कंटेंट लिखने का ट्राई करेंगे। तो राइट एंड एसे, ओके, तो यहाँ पे हम लोगों ने अपना हेडिंग लिख लिया है, write an essay on Turkey and Syria earthquake. Okay, तो यहाँ पे एक परमालिंक ऑटोमेटिकली हमें आ चुका है। तो अब यहाँ पे एक ट्रिक ये बनता है कि आपको इतना बड़ा परमालिंक नहीं रखना है। आप सिंपली क्या कीजिए, इसको छोटा करने का कोशिश कीजिए और इतना छोटा अगर मिनिमम मैक्सिमम चार वर्ड का आपको बनाना है, चार वर्ड से पाँच वर्ड, उससे ज़्यादा आपको नहीं बनाना है। तो राइट हैंड को मैं हटा देता हूँ। बेसिकली मैं क्या कर रहा हूँ आप देखते जाइए। एंड जो बीच में हाइफन होगा वो स्पेस के बदले उसको आपको देना है। तो अब देखिए ऐसे टर्की सीरिया अर्थक्वेक। तो बेसिकली मुझे देखो चार वर्ड परफेक्ट रहता है परमालिंक के लिए, इससे ज़्यादा भी नहीं इससे कम भी नहीं। तो मैंने इसको एक्चुअली इसीलिए किया क्योंकि अब देखिए इसको ना मैं सीरिया को हटा सकता हूँ बिकॉज सीरिया में बहुत कम इफेक्ट हुआ है, ज़्यादा इफेक्ट तो टर्की को हुआ है। और ये जो अर्थक्वेक के बारे में मैं लिख रहा हूँ वो 2023 का है, तो 2023 को इंक्लूड करना ज़रूरी है क्योंकि ऐसा बहुत टाइम हो सकता है जब अर्थक्वेक सीरिया या टर्की में बहुत टाइम आए होंगे, ठीक है। तो ऐसे टर्की अर्थक्वेक, मतलब टर्की में ऐसे लिख रहा हूँ अर्थक्वेक के बारे में, 2023 का अर्थक्वेक के बारे में। तो बेसिकली आपको इन चार वर्ड्स में ही अपने चीज़, अपने मटेरियल को समझाना है। तो इसमें क्या होगा, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है गूगल के सर्च इंजन में रैंक करने के लिए। आपके वेबसाइट को अगर रैंक करवाना है गूगल पे तो आपको ये ये जो चीज़ है इसको आपको बहुत ही बारीकी से इस चीज़ को करना है। एंड मेक श्योर कि ये जो आपका लिंक है ये स्लैश के बाद चार वर्ड का या उससे भी कम वर्ड का होना चाहिए। तो चार वर्ड का मैंने इसीलिए किया क्योंकि अगर मैं 2023 नहीं करता तो ये तीन वर्ड का होता, तो, तो आप सोचोगे और अच्छा होता, लेकिन 2023 इसलिए किया क्योंकि ये थोड़ा मेरे आर्टिकल को यूनिक बनाता है एंड जस्टिफाई करता है कि 2023 का अर्थक्वेक के बारे में मैं ये ऐसे लिख रहा हूँ। ओके, तो अब हम लोग यहाँ पे अपना ऐसे को लिख सकते हैं। तो देखो कंटेंट राइटिंग कैसे किया जा सकता है सही से फॉर्मेट वाइज, उसके बारे में मैंने यूट्यूब चैनल अपना Ronit Shill, उसमें ऑलरेडी एक एक घंटे का वीडियो रिसेंटली बनाया है और सबसे पॉपुलर वीडियो में अगर आप उस चैनल पे जाओगे तो दो घंटे का कंटेंट राइटिंग का फुल कोर्स मैंने बनाया है। तो उस वीडियो को आप लोग देख लेना अगर आप लोग ब्लॉग शुरू कर रहे हो, ब्लॉगिंग शुरू कर रहे हो या किसी भी तरीके का वेबसाइट में राइटिंग शुरू कर रहे हो तो, तो वो बहुत काम आएगा। तो यहाँ पे क्योंकि हमारा एक एजुकेशन कंटेंट है तो हम हम उसी चीज़ को लिखेंगे जो हमें पूछा गया है, write an essay on Turkey and Syria earthquake. तो इस कंटेंट को मैं लिख लेता हूँ, बेसिकली हम लोग लिख सकते हैं, ठीक है, ऐसे करके लिख सकते हैं। तो मैं इसको लिख लेता हूँ और फिर आपको दिखाता हूँ। तो गाइस कुछ इस तरीके से मैंने अपने इस पोस्ट को लिख लिया है, कंप्लीट कर लिया है। यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक दिख रहा है तो मैं इसको करेक्शन कर लेता हूँ। तो बेसिकली मैंने कुछ इस तरीके से लिखा हुआ है, ठीक है। इसमें मैं टेक्स्ट कलर को ब्लैक कर देता हूँ ताकि और अच्छा दिखे। अब देखिए यहाँ पे आपको ये बात समझना होगा कि जो भी आपने लिखा है वो किसी दूसरे वेबसाइट से कॉपी नहीं करना है।
अगर आप दूसरे वेबसाइट से कॉपी करोगे तो गूगल को कहीं ना कहीं पता ही होता है कि आप लोग दूसरे वेबसाइट से कॉपी कर रहे हो। तो इस अगर आपको जानना है कि आपका जो कंटेंट है, जो आपने लिखा है, मैंने यहाँ पे 318 वर्ड का कंटेंट लिखा है, ठीक है, तो इस 318 वर्ड में मेरा जो कंटेंट है वो इंटरनेट में ऐसे ही हूबहू किसी ने लिखा तो नहीं है। तो ये अगर आपको जानना है तो आपको सिंपली डुप्ली चेकर नाम का एक टूल होता है, वेबसाइट होता है, इस पर आप लोग आइए, अपना कंटेंट को पेस्ट कीजिए एंड यहाँ पे I am not a robot पे क्लिक करके चेक प्लेजियरिज्म पे क्लिक कीजिए। अब ये वेबसाइट बेसिकली आपके इस कंटेंट को, आपके इस आर्टिकल राइटिंग को जस्ट चेक करेगा एंड चेक करने के बाद आपको बताएगा कि आपका जो आर्टिकल है ये वाला, ये कहीं से कॉपी है या नहीं। अगर आप ये ये कहीं से कॉपी किए हो तो आपको यहाँ पे रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। अगर आपने यहाँ से कहीं से भी कॉपी नहीं किया है इंटरनेट में, अपने ही मन से बना के डाला है, तो आपको ये आर्टिकल सही है, मतलब गूगल आपका ये आर्टिकल अप्रूव कर लेगा और आपके लिए, आपके वेबसाइट के लिए ये हानिकारक नहीं होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो 100% यूनिक आर्टिकल है। अगर आप कहीं से भी कॉपी करोगे तो यहाँ पे रेड दिखेगा पूरा। तो मैं आपको बता दूं कि थोड़ा मोड़ा कॉपी ठीक है, लेकिन फुल आर्टिकल ही कॉपी मतलब लाल दिखे तब तो वो बिल्कुल नहीं चलेगा। तो यहाँ पे मैक्सिमम 20 से 30% भी अगर कॉपी हो, लाल हो इस चीज़ में तो चलेगा, दिक्कत नहीं है। लेकिन मेक श्योर कि 40% से ज़्यादा कॉपी ना हो आपका आर्टिकल। फिलहाल मेरे केस में आप देख सकते हो 100% यूनिक, जो भी मैंने लिखा है वो 100% यूनिक है, कहीं से कॉपी किया हुआ नहीं है कम से कम। ऑलराइट, तो आ, हाँ, जैसे कि मैं बता रहा था, अगर आप कहीं पे कॉपी करोगे, कहीं से कॉपी करोगे अपने आर्टिकल को, तो गूगल के जो एड्स होते हैं जिनके थ्रू हम लोग अपने इन इन वेबसाइट्स में जो पैसे कमाएंगे, इन वेबसाइट में जो हम लोग ऐड लगाएंगे आगे जाकर, उन उनसे हम लोग फिर पैसे नहीं कमा पाएंगे, क्योंकि गूगल अपने एड्स को हमारे वेबसाइट में देगा ही नहीं, दिखाएगा ही नहीं लोगों को। तो दिखाएगा नहीं तो क्या केला कमाएंगे हम लोग? तो उस बेसिकली एक प्रोसेस होता है गूगल एड्स को दिखाने के लिए, गूगल एडसेंस नाम का एक प्रोग्राम होता है। उस प्रोग्राम में अपने, हम अपने वेबसाइट को एलिजिबल करते हैं। उस प्रोग्राम में गूगल हमें चेक करता है हमारी वेबसाइट को कि हमारा जो वेबसाइट है वो सही है कि नहीं, सब कुछ लीगली डाला हुआ है कि नहीं, तब जाके वो हमारे वेबसाइट पर अपने गूगल एडसेंस प्रोग्राम को रन करेंगे, अपने एड्स को रन करेंगे और उसके बदले हमें डेली पैसा अर्निंग होते जाएगा। ठीक है, आई होप आप समझे इस बात को। तो देखिए, हमने अभी शुरू शुरू में वेबसाइट बनाया और आप बोलोगे कि हमारे वेबसाइट पर ऐड क्यों नहीं आ रहे हैं, इसके बारे में थोड़ा देर बाद बात करते हैं। फिलहाल इस वाले चीज़ को देख लेते हैं। तो यहाँ पे ना हमें एक हेडिंग देना ज़रूरी है, हम जस्ट ये सिंपली ऐसा दे देंगे वैसा नहीं चलेगा, तो एक हेडिंग देंगे कम से कम। तो हेडिंग में हम लोग लिख सकते हैं देखिए कुछ इस तरीके से हेडिंग बना लेना है। टेक्स्ट कलर हम लोग रेड वेड दे सकते हैं, जो भी आपका मन है। तो कुछ इस तरीके से आ, हम लोग, क्योंकि ये, ये एजुकेशनल कंटेंट है तो हम लोगों ने हेडिंग को सबसे शुरू में ही दिया एंड उसके बाद हमने आर्टिकल स्टार्ट किया। तो देखो डिफरेंट तरीके के आर्टिकल में डिफरेंट तरीके के फॉर्मेट होते हैं। तो मैंने आपको जैसे कि बताया कंटेंट राइटिंग का कोर्स मैंने ऑलरेडी डाला हुआ है, तो उसको एक बार ज़रूर देखिएगा मेरे यूट्यूब चैनल पर। और अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पर ही देख रहे हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक भी मिल जाएगा उस वीडियो का। ऑलराइट, तो कुछ इस तरीके से हम लोगों ने अपना आर्टिकल जो भी था वो कंप्लीट कर दिया है। तो यहाँ पे आप देखिए क्या-क्या आपको देखना है। तो यहाँ पे किसी भी तरीके का छेड़खानी नहीं करना है, सिंपली ऐड न्यू कैटेगरी में, क्योंकि ये मेरा एक एजुकेशनल वेबसाइट है। यहाँ पे हम लोग नोट्स बहुत मतलब क्लास वन टू थ्री फोर ऐसे करके नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व का नोट्स देंगे, तो वो हम लोग यहाँ पे कैटेगरी बना सकते हैं। तो क्योंकि हमने बस यहाँ पे एसे लिखा हुआ है, ठीक है, तो हम लोग यहाँ पे एसे का कैटेगरी एक बना लेते हैं। बेसिकली ये एक फोल्डर की तरह काम करता है, आपके वेबसाइट में क्या-क्या मटेरियल है वो यहाँ पे दिखता है। तो ऐसे ऐसे मतलब आप अपने स्टूडेंट्स को बेसिकली ये एक फोल्डर बना के दे रहे हो एसे एंड आर्टिकल राइटिंग। तो जितने भी एसे एंड आर्टिकल राइटिंग है वो आपको इसी कैटेगरी में सिलेक्ट करना है। और भी आप जितने भी नोट्स बनाओगे या इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनाओगे, सैम्पल क्वेश्चंस बनाओगे, वो बेसिकली आप अपने हिसाब से कैटेगरी डालते जा सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे टैक्स में फ़िलहाल कुछ नहीं डालिए, कोई दिक्कत नहीं है, बट अगर आपको डालना ही है तो आप डाल सकते हो, जैसे एसे ऑन, तो ये एक हो गया, ठीक है। या फिर हम लोग सीरिया को भी दे देते हैं। तो ये दो, मतलब ये आप कुछ भी डाल सकते हो टैग में, बट थोड़ा सा रेलेवेंट होना चाहिए, रिलेटेड होना चाहिए आर्टिकल का। पोस्ट एट्रीब्यूट में कुछ भी नहीं, लाइट स्पीड ऑप्शन में कुछ भी नहीं, ठीक है। यहाँ पे एक फीचर्ड इमेज का ऑप्शन आता है, इस पर क्लिक कीजिए। एंड यहाँ पे पहले तो हम लोग एक इमेज को डाउनलोड करेंगे गूगल से। तो यहाँ पे इमेज पे चलेंगे एंड इमेज पे चलने के बाद बहुत सारे इमेजेस आपको देखने को मिलेंगे। तो मेक श्योर कि जो इमेज थोड़ा ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है वो आप लोग चूज़ कीजिए। फॉर एग्जांपल मैं इसी को चूज़ कर लेता हूँ, ठीक है। तो इसको चूज़ करने के बाद मैं इसको सेव कर लूँगा अपने कंप्यूटर पर। तो मैंने सेव कर लिया बेसिकली। एंड यहाँ पे आपको ये देखना है कि ये जो इमेज है ये इसका सोर्स क्या है, इंडिया टुडे। मतलब यहाँ पे आपको काफ़ी सारे N D T V, foreign policy, N P R, B B C, Al Jazeera, ऐसे काफ़ी सारे सोर्स आपको देखने को मिलेंगे। तो इंडिया टुडे वालों ने इस इमेज को डाला है अपने वेबसाइट पर, तो ये सोर्स हम लोग भूलेंगे नहीं। तो गाइस इस इमेज को चूज़ करके देखते हैं, सेव इमेज पर क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे इस इमेज को सेव कर लेते हैं।
वो पिछला वाला इमेज काम नहीं किया क्योंकि उसका जो फाइल फॉर्मेट था वो थोड़ा सा अलग था, तो ये सपोर्ट नहीं लिया। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये इमेज मेरे कंप्यूटर पे शो कर रहा है। तो कुछ यहाँ पे ऐसे करके इस इमेज को उठा के अपलोड कर देंगे। एंड यहाँ पे जो टाइटल है इसको हम लोग बैक स्पेस दे के क्लियर करेंगे। यहाँ पे कैप्शन बोल के आता है, तो यहाँ पे हम लोग डालेंगे इमेज, इमेज क्रेडिट्स। तो हमने कहाँ से उठाया, the New the New York Times से। तो यहाँ पे हम लोग इमेज क्रेडिट दी एन वाई टी कर दिए, मतलब लोग समझ जाएंगे दी न्यू यॉर्क टाइम्स। तो ये एक्चुअली डालना पड़ेगा बिकॉज हमारा वेबसाइट नया है और गूगल को भी पता है कि हम इमेजेस को क्लिक करके तो नहीं लाए होंगे टर्की या सीरिया से। तो हम अगर किसी का इमेज यूज़ कर रहे हैं तो उसको क्रेडिट देना तो बनता है। तो गूगल, अगर आप ऐसा करते हो तो गूगल के जो एल्गोरिदम है, जो गूगल एडसेंस प्रोग्राम आप लोगों का अप्रूव करेगा, उस टाइम आपके वेबसाइट चेक करेंगे वो लोग। तो जितना आपका वेबसाइट लीगल होगा उतना अच्छा। तो ये पोस्ट हमारा यहाँ पे पब्लिश हो चुका है एंड ये वाला हमारा वेबसाइट था, इसको रिफ्रेश कर लेते हैं। रिफ्रेश करने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पे एक आर्टिकल हमें देखने को मिल रहा है जो कि कुछ इस तरीके से देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो एक बड़ा सा इमेज देखने को मिल रहा है एंड कुछ हेडिंग कुछ इस तरीके से और ये आर्टिकल कुछ इस तरीके से। अब देखिए जो चीज़ होता है, जैसे ये हमारा वेबसाइट है, बहुत ही गंदा लुक आ रहा है, ठीक है, चाहे मोबाइल में खोलिए या कंप्यूटर पे खोलिए, ये एक गंदा लुक दे रहा है, मतलब जो हमारा वेबसाइट है वो कूल नहीं लग रहा है। तो कूल लगवाने के लिए भैया हम लोग यूज़ करेंगे थीम्स का। तो देखो भैया, अगर आप चाहते हो कि आपका वेबसाइट प्रोफेशनल दिखे, अगर आप चाहते हो कि आप अपने वेबसाइट या ब्लॉग को आगे बहुत लेवल हाई ले जाना चाहते हो, ठीक है, तो आपको सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट ज़रूरी ये है कि आप अपने वेबसाइट में लुक उसका ठीक करो। वेबसाइट का लुक जब तक ठीक नहीं होगा तब तक काम नहीं बनेगा दोस्त। इसके लिए हम लोग एक थीम को परचेस करना ज़रूरी है। देखो मैं जानता हूँ कि आप लोगों को यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना पड़ रहा है, आप सोच रहे हो कि, कि मेरा वेबसाइट चलेगा भी कि नहीं, बट दोस्त ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कि अगर आपको अपने वेबसाइट पर अपने आप पर भरोसा है कि आप कर पाओगे, आप डेली एक से दो घंटा क्वालिटी टाइम स्पेंड कर पाओगे इन सब चीज़ों में, तो डेफिनेटली आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। एक इन्वेस्टमेंट आपको मान लीजिए दस हज़ार आप खर्चा करते हो टोटल, ज़्यादा नहीं दस हज़ार और कम भी नहीं उससे, तो दस हज़ार जो खर्चा करोगे ना आप, वो आपका एक ही महीना में वापस आके आपको आर ओ आई यानी कि रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट वो आपको मिल जाएगा। लेकिन उसमें प्रोसेस क्या होता है कि आपको तीन से चार महीना हो सकता है कि आपको मेहनत करना पड़े, तब जाके आपका वेबसाइट में उतना ट्रैफिक आए एंड तब जाके उतना आपको कमाई हो। बट एक बार आप अपने वेबसाइट पर मान लेते हैं कि आप अपने वेबसाइट या ब्लॉग पर 40 से 50 पोस्ट लिख चुके हो, इसके बाद आपको देखने को मिलेगा धीरे धीरे आपके वेबसाइट पर काफ़ी ज़्यादा ट्रैफिक देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो उस हिसाब से जब आपके वेबसाइट पर कमाई होने लगेगा तो ये जो ये जो दस हज़ार आप इन्वेस्ट कर रहे हो ना, ये कुछ भी नहीं है। आप इसके बदले बीस हज़ार तीस हज़ार आराम से कमा सकते हो, बिकॉज website और ब्लॉग में बहुत ज़्यादा कमाई होता है। आपको अंदाज़ा भी नहीं होगा कितने सारे लोग दिन भर सर्च करते रहते हैं इन सब चीज़ों को और वो लोग आपके वेबसाइट पर आएंगे एंड कितने पैसे आप लोग कमा सकते हो उन ट्रैफिक्स को, उन लोगों के माध्यम से। तो आप में से कई लोग बोलेंगे कि यार तू क्यों नहीं करता है, तो मैं ऑलरेडी करता हूँ। मेरा वेबसाइट है पैसा हंड्रेड डॉट इन, आप खुद भी चेक कर सकते हो। मैं एजुकेशन कंटेंट पे नहीं करता हूँ, मैं दूसरे कंटेंट पे करता हूँ, क्योंकि मैं एजुकेशन मतलब ठीक है, लेकिन मैं एक दूसरा बैकग्राउंड को ज़्यादा प्रेफर करता हूँ मेरे लिए, तो वो मेरे लिए ठीक है, मुझे उस पर इंटरेस्ट है तो मैं उस पर करता हूँ। तो ब्लॉग्स में काफ़ी कमाई है, आप खुद भी जानते होंगे या सुने होंगे। तो इस वाले थीम को हमें मतलब डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के लिए हमें ख़रीदना पड़ेगा, तीन सौ पैंतीस रुपया दाम है। इस इस वाले थीम का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उस पर क्लिक कीजिएगा एंड इस वाले वेब पेज में आप पहुंचिएगा। अगर आप लोग यूडेमी पर कोर्स देख रहे हो तो नीचे अटैचमेंट में मिल जाएगा। तो सिंपली बाय नाउ पे हम लोगों को क्लिक करना है, वेट करना है, फर्स्ट नेम लास्ट नेम डालना है एंड रिव्यू एंड पे पे क्लिक करना है, मेक पेमेंट पे क्लिक करना है। तो जैसे आप करोगे ना गाइस, आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके का पेमेंट का पेज ओपन होने लगेगा। आप लोग इस, इसको सिंपली अपने किसी भी यूपीआई ऐप से पेमेंट कर सकते हो, या फिर आपको यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे यूपीआई का, या फिर आपको और भी बहुत सारे ऑप्शन देखने मिलेंगे। जो भी ऑप्शन आपको ठीक लगे वो आप क्लिक करके पेमेंट कर देना। उसके बाद आपको डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा आपके डैशबोर्ड पर। तो थीम परचेस कर लेने के बाद क्या गाइस आपको क्या करना है, डैशबोर्ड पे चलना है एंड यहाँ पे अपीयरेंस पे चल के थीम्स पे चलना है। तो मैंने एक्चुअली ऑलरेडी परचेस करके रखा था एक बार, और एक बार आप उस थीम को यूज़ मतलब परचेस कर लोगे तो आप अपने अनलिमिटेड जितने भी वेबसाइट पे बनाओगे वो आप डाल सकते हो, या जितने भी टाइम आप उस वेबसाइट पर डालना है वो डाल सकते हो। हालांकि एक ही बार डालना होता है। तो मैंने ऑलरेडी परचेस किया था एक बार, तो उसी थीम को मैं सिंपली यहाँ पे डाल लूँगा। तो कुछ इस तरीके का आपको देखने को मिलेगा। आपको सिंपली सबसे पहले बूम बॉक्स चाइल्ड नाम का, देखो आपको दो ही फाइल मिलेगा, ठीक है, एक ये वाला और एक ये वाला। तो आपको बूम बॉक्स चाइल्ड को सबसे पहले तो इंस्टॉल करना है। इसको इंस्टॉल करने के बाद गो टू थीम पेज पे फिर क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे ऐड न्यू पे फिर से क्लिक करेंगे, अपलोड थीम पे क्लिक करेंगे, चूज़ फाइल पे क्लिक करेंगे एंड उसके बाद ये वाला जो मेन फाइल है हमारा उसको भी इंस्टॉल कर लेंगे। तो ये अब धीरे धीरे इंस्टॉल हो जाएगा एंड इन दोनों फाइल को आप लोगों को मेक श्योर करना है कि एक एक करके डाल लो। उसके बाद एक्टिवेट पे आपको क्लिक करना है।
एक्टिवेट पे क्लिक करने के बाद हमारा जो वेबसाइट है वो कुछ इस तरीके से लुक दे रहा है, बट डोंट वरी, हमारा वेबसाइट अभी और भी बहुत खूबसूरत दिखने को मिलेगा। तो ये आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से देखने को मिल रहा है। अब इसको अगर हम लोग ओपन करते हैं तो थोड़ा सा कहीं ना कहीं हमें सुधरते हुए दिखा है, बट काफ़ी डेवलपमेंट हमें अपने वेबसाइट पे करना है। अभी तो कुछ भी मज़ा नहीं आ रहा है उतना, बट कहीं ना कहीं जो पहले हमारा वेबसाइट दिख रहा था उससे तो कई गुना ज़्यादा ये अच्छा दिख रहा है। और जितना अच्छा आप अपने वेबसाइट को दिखा पाओगे लोगों को, उतना ही लोग आपके वेबसाइट को ओपन करेंगे। ठीक है जी, तो ये बात आपको समझना पड़ेगा। अब इस वेबसाइट में कुछ काम बाकी है जो मैं आपको करके दिखाऊँगा। देखिए ये पुराना वेबसाइट है और ये कुछ नया वेबसाइट का लुक है, लेकिन अभी कुछ भी नहीं है, इसमें हम लोग बहुत डिज़ाइन करेंगे, एकदम प्रोफेशनल लगेगा। तो इस इस वाले पुराने लुक को मैं एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ। रिफ्रेश करने के बाद ये नया लुक आ गया। तो सिंपली अब क्या करेंगे, डैशबोर्ड पे चलेंगे। डैशबोर्ड में चलने के बाद यहाँ पे हमें एक नोटिस देखने को मिलेगा। आपको यहाँ पे बिगिन इंस्टॉलिंग प्लगइन्स पे क्लिक करना है, सिलेक्ट ऑल करके इंस्टॉल पे क्लिक करना है। तो धीरे धीरे वेट करना है, अब धीरे धीरे एक एक करके इंस्टॉल होने दीजिए। जब आप लोग इंस्टॉल कर लोगे तो कुछ इस तरीके से आपको दिखेगा। तो इंस्टॉल हो जाने के बाद मैंने एक्चुअली पेज को रिफ्रेश किया है थोड़ा सा, इसलिए मुझे ये ऐसा दिख रहा है। तो मैं फिर से एक बार सिलेक्ट ऑल पे क्लिक करूँगा एंड इनको एक्टिवेट कर लूँगा। अब यहाँ पे आपको मैसेज आ जाएगा कि जितने भी आपके प्लगइन्स थे वो एक्टिवेट हो चुका है। सिंपली आपको रिटर्न टू डैशबोर्ड पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे इस वाले पोर्शन पे ध्यान देना है। तो आप देखिएगा कि आपको बहुत सारे एक्स्ट्रा फीचर्स देखने को मिल रहे हैं, जैसे कि डब्ल्यू पी बेकरी हुआ, M C four W P, W P quads, तो ये सब एक्चुअली ज़ॉम्बीफाई, लाइट लाइट स्पीड तो पहले से था, ईजी सोशल शेयर, तो ये सब एक्चुअली हम लोगों का इसलिए हुआ क्योंकि हम लोगों ने प्लगइन्स इंस्टॉल किया, अपने वेबसाइट पर कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स लेके आया। तो फिर से डैशबोर्ड पे आपको जाना है, यहाँ पे किसी भी तरीके का कुछ छेड़खानी नहीं करना है। एंड यहाँ पे आने के बाद आपको कुछ ऐसे मैसेज देखने को मिलेंगे, तो इन मैसेजेस में आपको ज़्यादा ध्यान नहीं देना है, सिंपली कट करना है। और यहाँ पे कुछ आ, दिख रहे हैं नोटिफिकेशंस जो आपको अवॉइड करना है। तो अब हमारा जो वेबसाइट था वो कुछ ऐसा था, इसको अब रिफ्रेश करके देख लेता हूँ कि कैसा है। तो सिंपली अभी भी आप देखोगे कि जो हमने थीम इंस्टॉल करने के बाद जो हमारे वेबसाइट का हालत था वही सेम हालत अभी हमें दिख रहा है, ठीक है। बट डोंट वरी, यहाँ पे आप देखिए कुछ ऐसा दिख रहा है। ओके, तो ये याद रखिए आप, आपको कैसा आपका वेबसाइट दिख रहा है। अब हम लोग करेंगे सबसे मेन काम, वो है कि हमारे वेबसाइट को डिज़ाइन करेंगे, वो भी बहुत ही सिंपल तरीके से। तो इसको करने के लिए क्या करते हैं, हम लोग अपीयरेंस पे चलेंगे। अपीयरेंस पे चलने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, मतलब अपीयरेंस के ऊपर आप माउस कर्सर को रखोगे तो एक ऐसा मेन्यू ओपन होगा एंड यहाँ पे आपको बूम बॉक्स डेमो इंपोर्ट पे क्लिक कर देना है।
ओके, तो देखिए ये वाला एक्चुअली बूम बॉक्स नाम का थीम है जो हम लोगों ने इंस्टॉल किया था एंड जो मैंने आपको सुपर कॉपी दिया था वो एक्चुअली में सुपर कॉपी है। देखिए बूम बॉक्स एक्टिवेशन पे आप अगर जाओगे ना तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा बूम बॉक्स रजिस्टर्ड। अगर आप फ्री वर्जन कहीं से डाउनलोड कर लोगे तो यहाँ पे आपको रजिस्टर्ड करने बोला जाएगा, और अगर रजिस्टर नहीं होगा फ्री वर्जन होगा तो आपको बहुत सारे फीचर्स इस वेबसाइट पे आपको नहीं मिलेगा। इसलिए एक बार थ्री हंड्रेड थर्टी फाइव रुपीज़ का इन्वेस्टमेंट अगर आप करते हो तो कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं है। सिंपली यहाँ पे क्या करेंगे, वन क्लिक डेमो इंपोर्ट, ये बहुत ज़्यादा एक्चुअली हमारे वेबसाइट को एडवांस लेवल का बना देगा। आपको फिर से एक बार वेबसाइट दिखा देता हूँ। ये होम पेज है, कितना गंदा सा दिख रहा है। एंड यहाँ पे हमें कई सारे ऑप्शन मिलते हैं कि हम अपने वेबसाइट को कैसा डिज़ाइन दें। आप देख सकते हो कई टाइप के वेबसाइट का डिज़ाइन यहाँ पे दिया गया है, जो भी आपको पसंद आए आप दे सकते हो। बट मेरे केस में, और मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि मैंने सबको देखा हुआ है, देखने में तो बहुत ही अच्छे लगते हैं सब, लेकिन पर्सनली मैं इसी को पसंद करता हूँ जो बूम बॉक्स ओरिजिनल करके आ रहा है उसी को। तो इंपोर्ट डेमो पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ से आपको ध्यान देना है। तो यहाँ पे एक्चुअली कुछ प्लगइन्स को सिलेक्ट करने बोला जाता है, इन सबको हम लोग कुछ भी सिलेक्ट नहीं करेंगे, कंटिन्यू एंड इंपोर्ट पे क्लिक करेंगे। अब देखिए यहाँ पे ये थोड़ा सा क्या होगा मैं आपको बताता हूँ, आप थोड़ा सा वेट करो, एक मिनट का वेट करो। बाई चांस अगर ये नहीं होता है तो आपको पेज को रिफ्रेश करना है, क्योंकि ये शुरू टाइम में नहीं होता है, ये प्रोसेस नहीं कर पाता है आपके सर्वर में। तो फिर भी मैं थोड़ा सा वेट करूँगा दस बीस सेकेंड तक, उसके बाद इस पेज को रिफ्रेश करूँगा एंड then फिर कोशिश करूँगा। और पेज रिफ्रेश करने के बाद भी अगर नहीं होता है तो आपको वेट करना है, भले तीन चार मिनट पाँच मिनट हो जाए, आपको वेट करना है, कुछ किया नहीं जा सकता है। वेट करने के बाद आप देखोगे कि तीन चार मिनट के बाद ये फेल्ड हो जाएगा। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे ना मुझे कंप्लीट हो गया, बट कई टाइम क्या होता है कि हमारे सर्वर के साथ कनेक्ट ना होने की वजह से यहाँ पे एक क्रॉस का सिग्नल आता है और ये फेल्ड हो जाता है। तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर आपको फेल्ड हो जाता है बाई चांस तो आप क्या करो, पेज को रिफ्रेश करो और सेम प्रोसेस फिर से डेमो, डेमो इंपोर्ट में जाके इंपोर्ट में दबाओ और सेम प्रोसेस करो, और वो सेकेंड टाइम में ऐसा आपको दिख ही जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, तो यहाँ पे हमें थीम सेटिंग का ऑप्शन मिलता है, इस पर चलते हैं। एंड वो हमने इंस्टॉल कर दिया ना तो हमारा काम हो गया। अब हमारा जो वेबसाइट है वो कुछ इस तरीके से दिख रहा है, आप देख सकते हो। एंड यहाँ पे तो चलो एडमिन मोड है, मैं आपको होम पेज जो हमारा ये वाला था इसको मैं रिफ्रेश करके दिखाता हूँ आपको, तब समझ में आएगा। तो आप देखिए हमारा जो वेबसाइट है वो कितना प्रोफेशनल लुकिंग वेबसाइट अब शो हो रहा है। मान लेते हैं कि ये, अब आप बोलोगे कि ये सब पोस्ट कहाँ से आ गया, ये सब एक्चुअली डेमो पोस्ट है जो हम लोग डिलीट कर देंगे, डोंट वरी। ये जस्ट आप अपना वेबसाइट को ऐसे ही करके देख लो। ओके, बट हम लोग डोंट वरी, हम लोग अभी और भी काम करेंगे हमारे वेबसाइट पर, ताकि हमारा जो वेबसाइट है वो थोड़ा सिंपल भी लगे और कूल भी लगे। तो फिलहाल मैं आपको ये वाला पोस्ट दिखा देता हूँ ओपन करके कि ये कैसा दिख रहा है।
तो कहीं ना कहीं हद तक आपको वैसा ही दिखेगा, बट थोड़ा सा फीचर्स यहाँ पे ऐड हुआ है जो व्यूअर्स देख सकते हैं। एंड यहाँ पे डोंट वरी, आपको और भी कई सारे फीचर्स मिलेंगे जो मैं आपको अभी एडिट वेडिट करके कस्टमाइज़ करके दिखाऊंगा। ओके, तो होम पेज पे चलते हैं एंड ये रहा एडमिन मोड। ओके, और यहाँ पे हमें, क्योंकि हमने थीम सेटिंग पे क्लिक किया था, तो यहाँ पे हमें इस तरीके से अपना एडमिन का फीचर मिला हुआ है। ओके, तो सबसे पहले एक एक करके मैं आपको दिखा देता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए इस चीज़ को। वैसे मैंने बूम बॉक्स थीम, मतलब ये जो थीम है इसको कस्टमाइज़ कैसे करते हैं इसके बारे में मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया था, उस वीडियो को भी आप देखोगे तो हेल्पफुल रहेगा आपके लिए। बट फिलहाल इस वीडियो में भी मैं आपको थोड़ा थोड़ा ऊपर ऊपर से बता देता हूँ। साइट आइडेंटिटी में आपको बेसिकली आपका ये जो साइट का टाइटल है वो आप यहाँ पे एडिट वेडिट कर सकते हो, जो भी आप यहाँ दोगे आपको ये टाइटल यहाँ पे दिखेगा। एंड यहाँ पे टैगलाइन है, टैगलाइन तो नहीं दिखेगा बट कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, तो एक अच्छा ऑथेंटिक टैगलाइन दीजिए। ऑलराइट, एंड यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है शो टैगलाइन करके, अगर आप लोग शो करवाना चाहते हो टैगलाइन को तो वो कुछ इस तरीके से नीचे शो होगा, ठीक है। बट मेरे केस पे मैं नहीं करवाना चाहता हूँ तो ऐसा रहेगा। और भी बहुत सारे यहाँ पे आपको आइकन वगैरह सेट करने को मिलेंगे, तो आइकन आप सेट कर सकते हो। फॉर एग्जांपल इसी को मैं ले सकता हूँ, आप अपलोड फाइल करके अपना खुद का आइकन लगा सकते हो। तो यहाँ पे मैंने ये सेट कर दिया। बेसिकली ये कहाँ पे दिखेगा मैं आपको, ये जो टैब ओपन होता है तो उसमें पेजेस के टैब्स में दिखेंगे। जो आप एग्जाम्पल के लिए ये समझिए, जो आपको कंप्यूटर में मोबाइल में टैब्स ओपन होता है ना ब्राउज़र पे, तो वो यहाँ पे एक आइकन दिखता है, देखिएगा, तो वो बेसिकली आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो सिंपली पब्लिश पे क्लिक करेंगे तो हमारा ये जो जो भी हमने सेटिंग अभी किया है वो सेट हो जाएगा। इसके बाद हम लोग डिज़ाइन का ऑप्शन में जाएंगे। डिज़ाइन के ऑप्शन में भी काफ़ी कुछ हमें ऑप्शन मिलते हैं। देखो ये सब तो देखो बहुत सारे ऑप्शन हैं, मैं आपको एक एक करके अभी नहीं समझा सकता, बट जो जो ज़रूरी होता है ना वो मैं आपको एक एक करके दिखा देता हूँ। डिज़ाइन वाला में बेसिकली क्या होगा, ये जो टेक्स्ट हुआ, ठीक है, ये जो टेक्स्ट हुआ तो ये सब टेक्स्ट को चेंजेस वेंजेस करना, फॉन्ट वगैरह चेंज करना वो है और कुछ नहीं। हेडर में चलते हैं। हेडर में जाने के बाद लेआउट पे चलते हैं एंड यहाँ पे आपको पूछा जा रहा है कि आप टॉप लेयर को बंद करना चाहते हो या नहीं, मतलब इस वाले लेयर को, इस वाले पोर्शन को। तो यहाँ पे अगर आप टॉप लेयर को बंद करोगे तो देखिए ऊपर वाला सेक्शन चला गया, ठीक है। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। और टॉप लेयर को अगर ऑन करोगे तो देखिए ऊपर वाला सेक्शन यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे देखिए कुछ ऑप्शन आ गया। तो ये ये जो ऊपर वाला सेक्शन है इसको आप कस्टमाइज़ कर सकते हो, बट इसको मैं अभी फ़िलहाल रिकमेंड नहीं करूँगा, तो इसको बंद कर देता हूँ। आप लोग बाद में जब सीख जाओगे तो खुद कर पाओगे, डोंट वरी। और यहाँ पे अगर आप नीचे आओगे तो आपको नीचे में भी एक बॉटम लेयर देखने को मिलेगा। इसको अगर बंद कर दोगे तो देखिए ये जो सबसे ओ सॉरी, ये जो बॉटम लेयर है ये एक्चुअली हम लोग हेडर का कर रहे हैं ना, कस्टमाइज हेडर का है ना, तो ये बॉटम लेयर ऊपर वाला ही है जो यहाँ पे ये वाला, ठीक है। तो इसको हम लोगों को बिल्कुल हटाना नहीं है, ये, ये तो मेन है वेबसाइट का हमारा। तो इसको हम लोग बैक करेंगे। कलर एंड स्टाइल दिया गया है, आप लोग कौन सा टेक्स्ट का कौन सा कलर करना चाहते हो वो आप दे सकते हो यहाँ पे। टाइपोग्राफी में फॉन्ट वगैरह चेंज कर सकते हो, ठीक है। जैसे कि ये वाला फॉन्ट आप चेक करो और यहाँ पे मैं कुछ दूसरा फॉन्ट मान लेते हैं पॉपिंस, ठीक है। ये कहीं ना कहीं चेंज होगा, आप लोग देखिए। टॉप मेन्यू फॉन्ट, अच्छा मेन्यू वाला फॉन्ट था ये, तो ये एक्चुअली चेंज हुआ है, ठीक है। तो आप लोग खुद से एक बार देख लेना, ये सब आप समझ जाओगे फॉन्ट वगैरह चेंज करना। यहाँ पे एक फीचर्ड लेवल करके आता है, तो ये वाला एक्चुअली है शायद, तो इसको अगर बंद करना, इसको बंद ही कर दीजिएगा, होम से आप इसको डीसिलेक्ट कर दीजिएगा। ये बिल्कुल फीचर्ड लेवल ये वाला हुआ एक्चुअली, ये जो हेडिंग के नीचे है यहाँ पे, तो ये आप तभी डालिए, इसके ऊपर और इसके नीचे जो था ये आप तभी डालिए जब आपका आपको मेन्यूज़ के बारे में पता चले। जब आप आगे जाके बहुत सारी कैटेगरीज में लिख दोगे तब आपको ये काम आएगा। ओके, फिलहाल के लिए हम लोग इसको हटा देंगे। पोस्ट स्ट्रिप को भी हम लोग यहाँ से होम से हटा देंगे। पोस्ट स्ट्रिप बेसिकली क्या होता है आप, आपको पता चलेगा, जो ऊपर वाला कुछ दिख रहा था छोटा छोटा करके वो सब बिल्कुल पसंद नहीं है, किसी को पसंद नहीं आता है, तो होम और पेज दोनों से हटा दीजिएगा। और एक नीचे में भी आपको मिलेगा ये चीज़, ये देखिए, तो इसको भी हम लोग हटाएंगे बाद में, अभी हम लोग ऊपर वाला सेक्शन का बात कर रहे हैं। ओके, ये हो गया। अब देखिए फुटर का ऑप्शन है हमारे पास। फुटर का ऑप्शन में यहाँ पे आप देखिए टॉप पार्ट अगर आपको गायब करना है, यानी कि ये वाला पार्ट, तो ये वाला पार्ट पूरा गायब हो जाएगा, बट आपको मैं रिकमेंड बिल्कुल नहीं करूँगा। ये जो टॉप पार्ट है वो इंपॉर्टेंट होता है किसी भी वेबसाइट को अच्छा दिखने के लिए, क्योंकि देखो कोई नीचे आएगा ना तो उसे थोड़ा सा पसंद नहीं आएगा। तो टॉप पार्ट को आप लोग रखिए, बट यहाँ पे हम लोग बाद में कस्टमाइज़ कर लेंगे अपने हिसाब से। और ये सबसे नीचे वाला पार्ट है, बॉटम पार्ट है ये वाला, ठीक है, तो इसको भी मत हटाइएगा। अब यहाँ पे पोस्ट स्ट्रिप का भी ऑप्शन आ जाता है, पोस्ट स्ट्रिप, तो इसको हम लोग बंद कर लेंगे पोस्ट स्ट्रिप को फुटर में। और कलर वगैरह फुटर का ये आप लोग यहाँ से चेंज कर सकते हो। तो यहाँ पे पब्लिश पे क्लिक कर लेंगे, मतलब जो जितना हम लोगों ने किया अभी तक वो शेप कर लेते हैं। तो देखिए आलतू फालतू चीज़ जितना भी फुटर में था वो हट चुका है। And recent comment, join boom box community and disclaimer, यहाँ पे हम लोग अपना बाद में कस्टमाइज़ कर लेंगे, कैसे करना है वो मैं बताऊंगा थोड़ी देर में। अब यहाँ पे देखिए होम का ऑप्शन आता है। अब देखिए हमारा जो पोस्ट है बेसिकली वो कुछ इस तरीके से दिख रहा है, ठीक है। तो इस पोस्ट को हम लोग थोड़ा सा असाइन करेंगे ताकि हमारा जो वेबसाइट है उसका लुक अच्छा है। तो यहाँ पे आपको साइड बार टाइप में यही सिलेक्ट करना है, ये ठीक रहता है। आप लोग अपने हिसाब से कर सकते हो, जब आप लोग एक एक करके सब देखोगे ना तब आपको समझ में आएगा। तो यहाँ पे बेसिकली ये वाला है, आपको ये कैसा चाहिए, मेरे केस में मैं इसको लिस्ट में रखता हूँ, यानी कि ये बड़ा वाला लिस्ट में। तो अब देखिए जो हमारा पोस्ट यहाँ पे गैलरी जैसा दिख रहा था वो अब कैसा दिखेगा, देखिए।
तो देखिए ये अब नीचे एक बाय एक वन बाई वन लाइन में आ गया। तो ये कुछ, ये अगर आप ऐसा बनाओगे ना तो डेफिनेटली आपके website को लोग पसंद करेंगे। तो यहाँ पे और भी ऑप्शन आता है, जैसे छोटा करना है तो छोटा कर सकते हो, और भी बहुत सारे ऑप्शन आता है, बट सबसे बेस्ट तो देखो यही वाला होता है, लिस्ट वाला। तो ये ऐसा आप रखोगे ना तो मोबाइल यूज़र्स के लिए भी सही रहेगा, छोटा वाला भी रख सकते हो बट ठीक नहीं है, ये वाला ठीक है। सिंपली पब्लिश पे क्लिक करके मैं सेव कर देता हूँ जितना हमने अभी तक चेंज किया है। अब यहाँ पे एक फीचर्ड एरिया बोल के आता है, यानी कि कुछ मेन जो पोस्ट होता है या रिसेंट पोस्ट होता है वो वो फीचर्ड एरिया में दिखता है। तो अगर आप एरिया टाइप को डिसेबल कर दोगे तो शायद ये यहाँ से हट जाएगा, ठीक है। एक्चुअली यहाँ पे थोड़ा सा टाइम ले रहा है इन चेंजेस को करने में, इसलिए थोड़ा सा देरी हो रहा है। तो आप देखिए ये हट चुका है, तो हटा के ही रखिए, कोई दिक्कत नहीं है, आपको फीचर्ड एरिया का कोई ज़रूरत नहीं है। फीचर्ड एरिया रखिएगा तो आपका website स्लो होगा, और स्लो होगा तो आपको ट्रैफिक आने में दिक्कत होगा सर्च इंजन से, आपका एसईओ रैंक गिरता जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया। अब यहाँ पे सिंगल पोस्ट, यानी कि एक एक पोस्ट में हमें हमारा website कैसा दिखाना है, तो एक पोस्ट पे चलते हैं, इसमें मैंने क्लिक कर दिया, ओके, ताकि आपको समझ में अच्छा से आए। तो क्लिक करने के बाद ये थोड़ा ओपन हो, हो जाने दीजिए। तो ये ओपन हो चुका है। अब देखिए यहाँ पे सबसे पहले हमें ऑप्शन मिलता है मेन का। तो क्योंकि हमने स्लाइड बार टाइप ऐसा किया है, यानी कि हमारा जो कंटेंट है वो हमारे पेज में इतना दूर तक अच्छा से दिखे, एंड then उसके बाद स्लाइड बार यानी कि कुछ जो ऑप्शन हम लोग यहाँ पे ऐड करेंगे वो दिखे। तो ये परफेक्टली सेट है, इसमें आपको चेंजेस नहीं करना है। अब आपको देखिए देखने को मिलेगा फीचर्ड मीडिया, यानी कि जो फोटो हम लोग यूज़ करते हैं वो फोटो हमें हमारे आर्टिकल के नीचे दिखेगा तब तो प्रोफेशनल लगेगा, ये बंद करके रखिएगा तो फिर प्रोफेशनल नहीं लगेगा। तो फीचर्ड मीडिया को ऑन करते हैं एंड आप देखिए अब हमारा जो website है वो थोड़ा सा प्रोफेशनल लुक देना स्टार्ट कर दिया है। मतलब जो न्यूज़ website होता है आप देखे होंगे वो कुछ इसी प्रकार से होता है फोटोज़ वगैरह लेके। एंड इमेज क्रेडिट के बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बताया था क्या होता है। तो ये देखिए इमेज क्रेडिट भी यहाँ पे शो हो रहा है फोटो शो होने के बाद। तो बहुत सही चीज़ है। आप लोगों को काफ़ी सारे ऑप्शन मिलता है कि कैसे करके आपको अपने टेम्पलेट को रखना है। फॉर एग्जांपल आप ये ये अगर रखोगे तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पे टाइटल है, यहाँ पे फोटो है। अब देखिए ध्यान दीजिएगा कि कैसा आपको देखने को मिलेगा। तो देखिए यहाँ पे फ़ोटो आ गया एंड फोटो के ऊपर ही हमें हमारा जो हेडिंग है वो देखने को मिल रहा है एंड फिर से हमें फ़ोटो देखने को मिल रहा है। तो ये कहीं ना कहीं ठीक है, बट आप अपना ही मन का करना, सुनना सबका अपना मन का करना है आपको। तो ये वाला मेरे लिए ठीक है, मुझे ये वाला पसंद है, कहीं ना कहीं सिंपल है और बेस्ट है। अब यहाँ पे आपको ना हाइड एलिमेंट्स करके आता है, तो आप अपने पोस्ट से अगर व्यूज़ वाला, मतलब आप सोच रहे हो कि आपका website जो है वो अभी अभी नया नया बना है तो उसमें एक दो तीन चार पाँच छः व्यूज़ अच्छा नहीं लगेगा देखने को, तो आप यहाँ से व्यूज़ में क्लिक कर सकते हो। तो यहाँ पे ये जो व्यूज़ वाला चीज़ है ये हट जाएगा। तो बेसिकली आप अपने सिंगल पोस्ट को कैसे दिखाना चाहते हो वो यहाँ पे आप लोग कर सकते हो। तो देखिए यहाँ पे व्यूज़ हट चुका है, तो आप यहाँ पे ऐसे करके ऑथर भी हटा सकते हो, बट मैं रिकमेंड करूँगा ऑथर मत हटाना।
और डेट भी हटा सकते हो, मतलब मान लीजिए यहाँ पे डेट वैसे भी नहीं दिख रहा है तो डेट हटा ही देना चाहिए वैसे तो। ओके, जो भी है आप लोग यहाँ पे हटा सकते हो, नहीं भी हटा सकते हो, जो हटाना है आपको सिलेक्ट कर देना है, बाकी यही है। टॉप शेयर बार में आपको यहाँ पे आप लोग ना ये सब खुद देख लेना, बिकॉज यहाँ पे अगर मैं आपको इतना बताऊंगा तो आप वैसे देखिए चीज़ यही है, आप एक एक करके ऑन ऑफ ऑन ऑफ करके देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा क्या क्या है, ठीक है। तो मेन वाला में हो गया रिलेटेड पोस्ट, यानी कि जो हम लोगों का ये पोस्ट है मान के चलते हैं, इसके नीचे कोई व्यूअर आएगा तो उसको एक रिलेटेड पोस्ट दिखेगा। ये जैसे डोंट मिस वाला सेक्शन दिख रहा है, उसे एक रिलेटेड पोस्ट दिखेगा जब आप, क्योंकि हम लोग ये जो पोस्ट है ये डेमो पोस्ट है, इसीलिए अभी रिलेटेड पोस्ट के अंडर नहीं दिख रहा है। ओके, तो यहाँ पे रिलेटेड पोस्ट में कितने पोस्ट रखना है, फॉर एग्जांपल यहाँ पे छः है तो यहाँ से छः को आप चेंज कर सकते हो, आठ कर सकते हो, चार कर सकते हो, तीन कर सकते हो, जैसा करना है आपको वैसे ही करके कस्टमाइज़ करते हुए चलना है। पोस्ट स्ट्रिप यानी कि ये वाला होता है पोस्ट स्ट्रिप जो आपको यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। तो ये आप लोग चेंज कर सकते हो, नहीं भी कर सकते हो, फिलहाल यहाँ पे ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। स्पॉन्सर्ड आर्टिकल इसको आप खुद समझ जाना बाद में, यहाँ पे फ़िलहाल कुछ नहीं है, टेंशन नहीं ले, लेना है। तो सिंगल पोस्ट वाला काम हो चुका है, यहाँ पे पब्लिश पे क्लिक करेंगे ताकि हमारा ये सेव हो जाए। आर्चिव पे चलेंगे, आर्चिव पे चलने के बाद यहाँ पे वही सेम चीज़ होता है। आर्चिव एक तरीके का चीज़ होता है जो आप बाद में समझोगे, अभी फ़िलहाल आपको समझने की ज़रूरत नहीं है, आर्चिव उतना काम नहीं आता है। ये मोबाइल व्यूज़ के लिए है, मतलब मोबाइल में जो लोग देखेंगे उन लोगों के लिए ये है। तो मान लेते हैं कि यहाँ पे मोबाइल का ऑप्शन मिलता है तो उसे कुछ इस तरीके से वेबसाइट दिख रहा है। आप लोग अपने मोबाइल पे ओपन कर लेना एंड उसके बाद ये सब में छेड़खानी करना, पब्लिश करना और रिफ्रेश करके अपने मोबाइल पे देखना, ठीक है। ये सब वही सब चीज़ है, ज़्यादा कुछ है नहीं। हेडर वगैरह में थोड़ा सा वही सब है कि लोगो लोगो टोगो कहाँ पे दिखाना है, ये सब ही है। एक्स्ट्रास में कई सारे ऑप्शन मिलेंगे गाइज, एक एक करके आप लोग देख लेना खुद ही, कोई दिक्कत नहीं है। बहुत सारे ऑप्शन है, एक एक करके देखना होगा, तो ज़्यादा टेंशन वाला कोई ऑप्शन नहीं है, अगर कुछ भी हो ना हो दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे जैसे ये बैजेस होता है, इनको बैजेस कहते हैं, तो बैजेस को हम लोग बंद कर सकते हैं यहाँ से। इनको नहीं, इनको शायद नहीं, जो पोस्ट के नीचे हमारे ऑप्शन आते हैं रिएक्ट करने के, जो मैंने आपको थोड़ी देर पहले दिखाया था शायद, तो उसको बंद कर सकते हैं। ये सब तो ऐसा ही रहेगा, तो वो बंद हो जाएगा, तो उसको क्यों बंद करना है, उसको रहने देते हैं। बस यही सब है यार। ये जो सेटिंग्स है ना बेसिकली, ये आपको एक एक, एक करके देखना है, समझना है, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपली पब्लिश कर देते हैं, यहाँ पे काटा देते हैं क्योंकि बहुत टाइम लगा रहा है रिफ्रेश होने होने में। तो यहाँ पे पोस्ट पे चलते हैं। अब आपको यहाँ पे ध्यान देना है कि आपका जो पोस्ट है वो कुछ इस तरीके से गंदा सा लुक दे रहा है, तो आपको स्क्रीन ऑप्शन पे चलना है एंड यहाँ पे आलतू फालतू चीज़ों को बंद करना है, अप्लाई पे क्लिक करना है। तो देखिए यहाँ पे अब हमें अच्छे से दिख रहा है ये चीज़, ऑलराइट। तो यहाँ पे जितने भी पोस्ट है आप लोग अपना खुद का पोस्ट को छोड़ के सबको ट्रैश कर दीजिए, डिलीट कर दीजिए। डिलीट करने के बाद हम लोग अपनी इस वेबसाइट पे पहुंचते हैं एंड रिफ्रेश करते हैं। तो अब देखिए हमारा जो वेबसाइट है वो बहुत ही कूल लुक तो दे रहा है, बट हम अभी हमें कोई भी कंटेंट देखने को नहीं मिल रहा है यहाँ पे। तो कंटेंट देखने को तब मिलेगा ना जब आप लिखोगे। तो जैसे जैसे आप लोग कंटेंट लिखोगे आपका वेबसाइट प्यारा दिखता हुआ प्यारा देखना शुरू हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे मैं ज़्यादा कुछ नहीं है, जस्ट आप सिंपली अब जितने भी कंटेंट आप लिखोगे एक एक करके आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, लोग आएंगे आपके वेबसाइट में विजिट करेंगे। सबसे मेन चीज़ ये है कि यहाँ पे जो ये ऑप्शंस होते हैं कुछ जो आपको डालना है, यहाँ पे कुछ ऑप्शंस होते हैं जो आपको डालना है एंड ये सब कुछ होते हैं। तो ये सभी फटाफट मैं आपको बताना चाहूँगा। यहाँ पे विजिट साइट को हम लोग ओपन कर लेते हैं। तो ये विजिट साइट पे जाने के बाद आपको यहाँ पे कस्टमाइज़ का ऑप्शन देखने को मिलेगा ऊपर में, क्योंकि यहाँ पे हमें कुछ ना कुछ ऑप्शन डालना है तब तो हमारा वेबसाइट अच्छा लगेगा दिखने में। तो हमें जाना है विजिट के ऑप्शन में एंड यहाँ पे डिफ़ॉल्ट पे चलेंगे एंड यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कुछ इस तरीके से। तो सबको डिलीट कर लीजिए सबसे पहले। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये डिलीट हो चुका है पूरा। राइट हैंड साइड में कुछ भी ऑप्शन कुछ भी फीचर्स नहीं दिख रहा है। तो आपके पास यहाँ पे ऑप्शन मिलता है ऐड अ विजिट। तो यहाँ पे सबसे पहले आप लोग ऐड अ विजिट पे क्लिक करके सर्च वाले में सर्च ही लिखिए। तो यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा सर्च। तो यहाँ पे टाइटल दे दीजिए सर्च here. मतलब आप अपने व्यूअर्स को यहाँ पे एक ऑप्शन दे रहे हो कि अगर उसको कुछ सर्च करना है तो वो यहाँ पे सर्च कर सकता है। हालांकि इस थीम में ऑलरेडी एक सर्च का ऑप्शन दिया हुआ है, बट ठीक है, यहाँ पे हम लोग ऐसे करके भी एक ऑप्शन एक्स्ट्रा दे सकते हैं। बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे आपको। यहाँ पे अब नेक्स्ट सेलेक्ट करना है बूम बॉक्स रिसेंट पोस्ट। तो रिसेंट पोस्ट के बदले बदले हम लोग थोड़ा सा अपना लिखेंगे लेटेस्ट अपडेट्स। और कितने पोस्ट आप लोग नीचे दिखाना चाहते हो अभी आप देखोगे तो, क्योंकि मेरे वेबसाइट में फ़िलहाल एक ही आर्टिकल है तो एक ही आपको देखने को मिलेगा। देखिए ऐसे करके, ठीक है, तो एक ही देखने को मिलेगा, बट आप लोग यहाँ पे चेंज कर सकते हो। अगर आपको तीन दिखाना है तो तीन दिखा सकते हो, या दस दिखाना है तो दस दिखा सकते हो। तो यहाँ पे जो लेटेस्ट अपडेट है यहाँ पे देखिए थोड़ा सा, क्योंकि हम लोग बूम बॉक्स यानी कि इस थीम का ही हम लोग फीचर को यूज़ कर रहे हैं। तो मान लेते हैं देखिए ये वाला है ना लेटेस्ट अपडेट। अब आप देखिए मैं आपको दिखाता हूँ ऐड अ विजेट पे। अब यहाँ पे हम लोग सर्च करते हैं रिसेंट पोस्ट। तो क्योंकि ये बूम बॉक्स वाला है, बूम बॉक्स यानी कि थीम के तरफ है ये वाला विजेट। अगर हम लोग सिंपल रिसेंट पोस्ट को यूज़ करेंगे तो ये सिंपल लुकिंग देगा। अब आप देखिए एक्चुअली ये जो रिसेंट पोस्ट नाम का विजेट है ये वर्डप्रेस की तरफ से है, वर्डप्रेस का अपना है। और ये बूम बॉक्स वाला जो है, जब हम लोग इस थीम को यूज़ कर लिए हैं तो वो यहाँ पे दिख रहा है। तो देखिए अगर आपको ऐसा सिंपल लुकिंग दिखाना है तो आप ये वाला दिखा सकते हो, मतलब टेक्स्ट के फॉर्म में आएगा, ठीक है। तो फिलहाल देखिए टेक्स्ट के फॉर्म में आने से तो सही रहता है, कूल लगता है, बट कहीं ना कहीं आजकल लोग ऐसा डिज़ाइन वाला प्रेफर करते हैं। बट आप दोनों टाइप के कर सकते हो, इसमें तीन दे सकते हो, इसमें पाँच दे सकते हो, वैसे कर सकते हो। तो देखिए यहाँ पे बेसिकली लेटेस्ट अपडेट का भी एक फीचर ऐड हो चुका है। अब क्योंकि यहाँ पे मैंने पाँच रखा है तो जैसे जैसे हम लोग पोस्ट करेंगे तो ये यहाँ पे लेटेस्ट पोस्ट को पाँच पोस्ट को यहाँ पे दिखाने लगेगा। ऐड अ विजेट पे फिर से जाएंगे और देखेंगे कुछ और ऑप्शन है क्या। तो काफ़ी सारे ऑप्शन हैं देखा जाए तो, बट यहाँ पे आपको ज़्यादा भी अपना वेबसाइट को घिनाना नहीं है। आप यहाँ पे कैटेगरीज का एक ऑप्शन डाल सकते हो, जिसमें मैं यहाँ पे आवर मेन्यू लिखता हूँ सिंपली। तो ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है गंदा सा। तो देखते हैं कि अगर हमारे पास कोई और ऑप्शन है क्या। तो गाइज़ हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है फिलहाल, यही रखते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, एंड यहाँ पे और ज़्यादा कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है हमें। अब हम लोग सिंपली क्या करेंगे, देखिए ये हो गया। अब जैसे जैसे कैटेगरीज बनाएंगे वो वैसे वैसे दिखेगा नीचे। अब यहाँ पे हम लोग इस नीचे वाला को क्लियर करेंगे। तो नीचे वाला को क्लियर करने के लिए फुटर लेफ्ट यानी कि ये वाला, तो यहाँ पे रिसेंट कमेंट्स हमें शो होगा, जो भी हमारे वेबसाइट पर पोस्ट पर कमेंट आएंगे वो यहाँ पे शो होगा। तो यहाँ पे ऑप्शन मिलता है कि कितने कमेंट आप दिखाना चाहते हो यहाँ पे, तो ज़्यादा भी नहीं, मैं यहाँ पे तीन दिखाना चाहूँगा, मतलब सबसे लेटेस्ट तीन कमेंट यहाँ पे शो होंगे। ओके, एंड यहाँ पे मिडिल में बूम बॉक्स कम्युनिटी, इसको अब हम लोग डिलीट कर देंगे, ये हमारा अपना थोड़ी है। तो बूम बॉक्स सोशल विजेट इसको भी डिलीट कर देंगे। तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से कोई भी एक ऑप्शन दे सकते हो। ओके, कोई भी एक ऑप्शन दे सकते हो, टैग क्लाउड दे सकते हो। जैसे हम लोगों ने दो टैग को यूज़ किया था, तो जितने टैग्स आप लोग यूज़ करोगे वो यहाँ पे दिखेगा। बट आप लोग अगर ज़्यादा टैग यूज़ करने लगोगे तो वो यहाँ पे और नीचे बड़ा होता जाएगा। तो ये टैग क्लाउड को यूज़ करना सही नहीं है। इसमें आप लोग रिसेंट पोस्ट फिर से कर सकते हो या पेजेस कर सकते हो, जो भी करना है आप कर सकते हो बेसिकली। तो यहाँ पे पेजेस का भी ऑप्शन ठीक है। एंड रिसेंट कमेंट, जब कमेंट आने लगेंगे तो भी यहाँ पे फिलअप हो जाएगा। एंड यहाँ पे जो डिस्क्लेमर है, यहाँ पे आपको अपने साइट के बारे में खुद से लिख देना है। तो मैं यहाँ पे कुछ भी चेंजेस नहीं करूँगा, आपको सिर्फ और सिर्फ अपने साइट के बारे में थोड़ा सा शॉर्ट फॉर्म में लिखना है। और यहाँ पे टाइटल आप दे सकते हो अबाउट आवर साइट, मतलब हमारे साइट के बारे में कुछ, तो ये आप लोग कर सकते हो। अब यहाँ पे देखिए हमें ये वाला तो क्लियर हो गया, पब्लिश कर देते हैं सिंपली।
अब यहाँ पे थोड़ा सा चेंजेस करेंगे। यहाँ पे क्लिक करते हैं सिंपली, तो फुटर मेनू में एडिट मेनू का ऑप्शन मिलेगा, कम्युनिटी को हटा देंगे एंड अबाउट अस, देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ क्या करना है। तो यहाँ पे अबाउट अस का जो ऑप्शन है इसमें एक यूआरएल आपको पेस्ट करना है। आप एक पेज बनाओगे, देखिए मैं बताता हूँ। यहाँ पे हम लोग चलेंगे पेजेस में और कई सारे पेजेस है वैसे तो, तो अबाउट अस का पेज हम लोग एक बनाएंगे क्योंकि ये आपको मिलेगा नहीं। तो इस जगह में इस पेज को बनाने के बाद आपको अपने वेबसाइट के बारे में लिखना है। यहाँ पे मैंने सिंपली इसी चीज़ को लिखा है, बट आपको ये चीज़ को नहीं लिखना है, आपको आपके वेबसाइट के बारे में लिखना है अपने लैंग्वेज में, ठीक है। एंड सिंपली पब्लिश पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखिए ये वाला एक लिंक बन के आया है, तो इस लिंक को हम लोग कॉपी करेंगे, कॉपी लिंक एड्रेस, एंड यहाँ पे जाके इस लिंक को पेस्ट कर देंगे। तो क्या होगा, अगर जो भी लोग हमारे इस लिंक को क्लिक करेगा वो हमारे उस वाले पेज तक पहुंच जाएगा। तो जब आप अबाउट अस लिखोगे तो वो अच्छे से पढ़ पाएगा। ओके, तो यहाँ पे हो चुका है, पब्लिश पे क्लिक करेंगे। ऐसे करके टर्म्स एंड प्राइवेसी पॉलिसी ये सब ऑलरेडी कनेक्टेड है, आपके wordpress वेबसाइट में ऑलरेडी हैं ये सब। तो पेजेस पे जाओगे, जैसे कॉन्टैक्ट अस का पेज ऑलरेडी बना हुआ है, जस्ट आपको सिंपली एडिट पे क्लिक करना है और अपना जो भी कैसे आपको कॉन्टैक्ट करना है कैसे नहीं करना है वो ये सब दे सकते हो, ठीक है। तो जैसे जैसे आप लोग दोगे वैसा वैसा वो पहुंचेगा। आई होप आपको समझ में आ रहा है। इसको रिफ्रेश करके मैं बताता हूँ। देखिए ये पुराना वाला लुक था, आप यहाँ पे देखोगे रिफ्रेश करने के बाद देखिए सब चेंजेस हो चुका है। अबाउट अस पे अगर मैं क्लिक करता हूँ तो हम उस वेब उस वेब पेज तक पहुँच गए जहाँ पे हम लोगों ने अबाउट अस का पेज बनाया था। तो यहाँ पे जैसा जैसा लिखोगे वैसा वैसा आपके व्यूअर्स को पता चलेगा, ठीक है। अब यहाँ पे अगर कॉन्टैक्ट अस का यहाँ पे मैं खोलता हूँ तो वो जैसे जैसे आप लोग अपने वर्डप्रेस डैशबोर्ड में पेजेस में जाने के बाद मान लेते हैं कॉन्टैक्ट अस का पेज है, एडिट करते हैं तो जैसा आप लोग लिखोगे वैसा होते जाएगा। फॉर एग्जांपल मैं इसको कलर चेंज कर देता हूँ एंड अपडेट करता हूँ एंड उस वाले पे फिर से चलता हूँ एंड यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ, तो आप देखिए ये चेंजेस हो गया। तो बेसिकली आपको ये चार पेजेस को अपने वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में आने के बाद पेजेस का ऑप्शन मिलेगा एंड ढूंढ ढूंढ के उन्हीं चार पेजेस को, जैसे टर्म्स हो गया, प्राइवेसी हो गया, कॉन्टैक्ट अस हो गया और अबाउट अस हो गया, इन चार पेजेस को अच्छे से एडिट करना है, लिखना है अपने वेबसाइट के बारे में। हो सके तो आपका वेबसाइट में कौन कौन काम कर रहा है, क्या मोटिव है, ये सब लिखना है। और राइट, तो यहाँ तक हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है। अब आपको ज़्यादा कुछ भी नहीं, अब आप यहाँ पे बेसिकली जैसे जैसे लिखोगे वैसे वैसे ये काम बनता जाएगा। अब मैं आपको नेक्स्ट दिखा देता हूँ कि किस तरीके से अपने वेबसाइट को आप लोग गूगल सर्च इंजन में, बिंग सर्च इंजन में ऐड कर सकते हो, ताकि आप लोगों के वेबसाइट में ट्रैफिक आना स्टार्ट हो जाए। तो कहीं ना कहीं आपको ये सब करने से पहले कहीं ना कहीं आपको पोस्ट लिखने में ध्यान देना है, कई सारे पोस्ट लिखना है बिना रुके बिना थके, ठीक है। और अपने वेबसाइट में धीरे धीरे करके आपको भी ट्रैफिक मिलना स्टार्ट हो जाएगा। तो चलिए देख लेते हैं कैसे हमें सर्च इंजन में अपने वेबसाइट को ऐड करना पड़ता है। तो गाइज़ अब हम लोग सीख लेते हैं कि किस तरीके से हमारे ब्लॉग को गूगल, बिंग जैसे सर्च इंजन्स में लाया जाता है। तो आप अगर अपने वेबसाइट को चाहते हो, अपने ब्लॉग को चाहते हो कि गूगल जैसे सर्च इंजन पे आपका रिजल्ट आए और उसके बाद उससे ट्रैफिक आए, तो आपको क्या करना पड़ेगा अब फटाफट से जान लीजिए। देखिए ये डैशबोर्ड में आ चुके हैं हम लोग यहाँ पे, क्योंकि हम लोगों ने एक योस्ट का जो Yoast SEO प्लगइन है हमारा, जो बहुत इंपॉर्टेंट प्लगइन है, उसको इंस्टॉल किया था, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, आपको जाना है Yoast SEO पे, right, and Yoast SEO plugin पे क्लिक कीजिए। तो इसके बाद आपको यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन मतलब आपको ऑप्शन मिलेगा वेब मास्टर टूल्स का, इस पर क्लिक कीजिए। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो गूगल वेरिफिकेशन कोड, तो गूगल सर्च कंसोल पे क्लिक कर लेते हैं। ओके, तो यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन दिख रहा है, ठीक है, जैसे कि एच टी एम एल टैग। तो इस वाले कोड को हम लोग क्या करेंगे, कॉपी कर लेंगे। ओके, तो यहाँ पे एक्चुअली गो मतलब यहाँ पे कुछ इस तरीके से बता रहा है, बट इस कोड को क्या करेंगे, कॉपी करेंगे और हमें कहाँ पे पेस्ट करना है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आप इस कोड को यहाँ पे पेस्ट करोगे, ठीक है, आपको हेड वेड में जाना नहीं है, सिंपली आप यहाँ पे पेस्ट करोगे, सेव चेंजेस पे क्लिक करोगे, ठीक है, तो ये कोड एक ऑटोमेटिकली आपका ले लेगा। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, अभी तक काम हुआ नहीं है। अब यहाँ पे हमें वेरीफाई करना है, वेरीफाई पे क्लिक करना है। तो देखिए यहाँ पे हमारा जो वेबसाइट है वो गूगल पे वेरीफाई हो चुका है और अब हम लोग गूगल सर्च कंसोल पे चल सकते हैं, ठीक है, एंड वहाँ पे हम लोगों का वेबसाइट का अलग काम होगा। तो यहाँ पे आप चलिए व्यू योर लिस्ट, ये एक्चुअली अलग चीज़ है। अब आप लोग क्या कर सकते हो ना, मैं आपको दिखा देता हूँ। अब आप, आप लोग गूगल सर्च कंसोल पे अपना आ जाओ, ठीक है, इस, इसको आप लोग सर्च कर सकते हो, गूगल पे लिखिएगा गूगल सर्च कंसोल और सेम ईमेल आईडी से आप लोग लॉगिन हो जाइएगा जिससे आप लोग ये सब कर रहे हो, ठीक है। उस पर आ जाने के बाद आप लोग इस पर लॉगिन हो जाओगे गूगल सर्च कंसोल पे। मेरा ऑलरेडी लॉगिन था, तो यहाँ पे आपको जितने भी लिस्ट हैं सब देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे तीन वेबसाइट दिख रहे हैं आपको, दिख रहा है। यूआरएल प्रीफिक्स पे फिर से चलते हैं एंड हमारा जो ये यूआरएल है सब डोमेन लेके, तो इसको पेस्ट करके कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं। तो आप देखोगे कि यहाँ पे आपको दिखेगा ओनरशिप ऑटो वेरीफाइड, ठीक है। अब गो टू प्रॉपर्टी पे क्लिक करते हैं तो आप देखिएगा यहाँ पे अब आपके पास पैसा, जैसे यहाँ पे दो डोमेन मुझे दिख रहे हैं, तो ये मेरा मेन डोमेन है और ये हिंदी डॉट पैसा हंड्रेड डॉट इन ये मेरा सब डोमेन है। इसी पे मैं आपको करके दिखा रहा था, तो आपको अपना मेन डोमेन के हिसाब से दिख जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्योंकि मेरा ये वाला डोमेन है तो ये खुल गया, ठीक है, मुझे यहाँ पे ऑप्शन आ गया।
तो आपको भी कुछ इस तरीके से आ जाएगा। अब आपको क्या काम करना है, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, साइट मैप पे आपको चलना है, ठीक है। अब आप अपने website पे चलिए एंड यहाँ पे आपको मैं ले चलता हूँ इस, जैसे ये मेरा website है, ठीक है, हिंदी डॉट पैसा हंड्रेड डॉट इन आपको पता होगा। तो यहाँ पे स्लैश देते हैं, तो आपको इस तरीके से करना है, डोमेन नेम के बाद स्लैश देके site map dot X M L देना है एंड इस तरीके से आपको निकालना है, ठीक है। तो अगर आपके website में ऑलरेडी XML site map है तो कुछ इस तरीके से खुल जाएगा, राइट। ये खुल जाने का मतलब है आपको और कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। और ये साइट मैप देखिए Yoast SEO से जनरेट हुआ है। बाई चांस अगर हम लोग Yoast SEO अभी तक डाले नहीं होते तो हमारे पास ये जो नीचे साइट मैप्स हैं ये सब नहीं मिलता। अब आपको देखिए बहुत इंपॉर्टेंट ये है कि आपको कौन से साइट मैप डालना है। तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पे इस पे आइए, add a new site map Google search console पे, यहाँ पे आप लोग ऐसे ही करके डालिए site map dot X M L. यहाँ पे आपको सक्सेसफुली फेच, ये देखिए could not fetch दिख रहा है, ठीक है। तो don't worry, आपको अवॉइड करना है इस चीज़ को। आप लोग यहाँ पे क्या कीजिए, अब यहाँ पे जो साइट मैप आपका ओपन हुआ है, मतलब जो लिंक आपको दिख रहा है, यहाँ पे स्लैश नहीं देना है, तो इसको अब हम लोग सबमिट करते हैं। चलिए यहाँ पे सक्सेस हो रहा है, राइट। उसके बाद यहाँ पे आपको पोस्ट साइट मैप, ये पहला वाला दिख रहा है, आप इसको open link in new tab करके ये वाला कॉपी कर लीजिए, स्लैश के बाद जितना भी है कॉपी कर लीजिए एंड यहाँ पे आप ऐसे करके सबमिट कीजिए, ठीक है। तो ऐसे करके हम लोग हर चीज़ में करेंगे, page, category, post tag, author, site map. तो इन चारों को हम लोग क्या करेंगे, इन चारों को वैसे ही करके यहाँ पे सबमिट कर लेंगे। तो ये जो कैटेगरी वाला है ये हम लोग कर नहीं सकते हैं बिकॉज यहाँ पे नहीं, एक्चुअली इस यूआरएल से लेना देना नहीं है, आपको ऊपर वाला ही तो कॉपी करना है। तो ये कर लेते हैं, चलिए कैटेगरी वाला भी और पेज, ठीक है जी। तो हमारे यहाँ पे जितना भी था ये सब सब हमने कर लिया, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हो ग्यारह साइट मैप डिस्कवर किया है पेज वाला में, पोस्ट वाला में देखिए सात यहाँ पे दिख रहा है, पोस्ट टैग है ये एक्चुअली। यहाँ पे पोस्ट वाला मेन है, जो भी आप पोस्ट करोगे, जितने भी पोस्ट करोगे वो यहाँ पे आप देखने को मिलेगा। फिलहाल यहाँ पे तीन ही डोमेन है पोस्ट के रिलेटेड, तो वो यहाँ पे दिख रहा है। मतलब आपको ज़्यादातर अभी आपको समझने का कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये जो नीचे एक could not fetch करके आ रहा है, इसको आप क्या कीजिए, ऐसे कीजिए और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा रिमूव साइट मैप का, तो ये अब यहाँ पे देखिए जितने भी साइट मैप है जो हम लोगों ने फिलहाल ऐड किया है वो सब सक्सेस शो हो रहा है, यानी कि ठीक है। अब आपको कोई टेंशन नहीं लेना है। अब आपका जो भी पोस्ट करोगे वो यहाँ पे गूगल पे ऑटोमेटिकली कुछ कुछ दिनों के बाद बाद सबमिट हो जाएगा। लेकिन अगर आप लोग चाहते हो कि पोस्ट करने के तुरंत बाद, मान लेते हैं जैसे कि हमने ये पोस्ट किया है, दो पोस्ट ऑलरेडी किया है ना हमने, तो ये आप चाहते हो कि दो पोस्ट फटाफट से आने लगे गूगल पे, तो आप लोग क्या करोगे, आप लोग इस लिंक को कॉपी करोगे, इस पोस्ट के लिंक को कॉपी किए एंड यहाँ पे आप देखिएगा यहाँ पे इंस्पेक्ट एनी यूआरएल शो होता है, तो हमें ये वाला एंटर करना है। कुछ देर के बाद आपको कुछ इस तरीके से रिजल्ट शो होगा, URL is not on Google. तो आपको देखिए तुरंत तो गूगल में आ नहीं जाएगा ना, हर किसी को काम करना पड़ता है, पूरा सिस्टम काम करता है, इसलिए तो रिक्वेस्ट इंडेक्सिंग पे आपको क्लिक करना है और एक दो मिनट का टाइम लगता है इसमें, थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। तो गाइज आप देख सकते हो थोड़ी देर के बाद हमें इस तरीके से मैसेज आया है इंडेक्सिंग रिक्वेस्ट, यानी कि ये जो इंडेक्स हम लोग रिक्वेस्ट किए थे वो रिक्वेस्ट हो चुका है। अब कुछ टाइम के बाद गूगल पे हमारा जो यूआरएल है ये वाला, ये वाला हमें देखने मिलेगा, ठीक है, रैंक करना स्टार्ट हो जाएगा धीरे धीरे। तो ऐसे ही करके आप लोग इस वाले को भी कीजिए, ठीक है, जो मैनुअल है उसको भी आप लोग कर सकते हो। फिलहाल मैं नहीं करता हूँ, आप लोग ऐसे करके कीजिएगा। और वैसे भी हम लोगों ने क्योंकि साइट मैप्स को ऐड कर दिया है तो जितने भी पोस्ट हम लोग फ्यूचर में करेंगे हम लोग को मैनुअली यहाँ पे इस तरीके से ऐड करने की कोई ज़रूरत नहीं है, इसीलिए हम लोगों ने साइट मैप्स को डाला है। आप देखोगे पोस्ट साइट मैप में अगर आप चलोगे और यहाँ पे ओपन साइट मैप पे क्लिक करोगे तो आपको इस दोनों यूआरएल को दिख रहा है, मतलब ये जो दो पोस्ट है हमारा वो दोनों पोस्ट का यूआरएल यहाँ पे देखने को मिलेगा, यानी कि गूगल खुद ब खुद इन दोनों यूआरएल को अपने अंदर समा लेगा, थोड़े टाइम के बाद अपने अंदर ले लेगा। ओके, तो अब धीरे धीरे गूगल से आपको ट्रैफिक मिलने लगेंगे, क्योंकि ये अभी अभी हमने बनाया है इसलिए डेटा प्रोसेस करने में टाइम लगता है। अब देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, पैसा हंड्रेड जो मेन डोमेन है मेरा, उसमें आप देखिए 147 ट्रैफिक मिला है मुझे एक महीने के अंदर अंदर। वैसे मैं आपको बता दूं, देखिए आप लोगों को हमेशा याद रखना है कि ब्लॉगिंग में आपको धैर्य रखना है। अभी मेरा एक महीना हुआ है और मात्र 147 टोटल ट्रैफिक हुआ है, लेकिन वही बात है ना, आप अगर एक साल तक आंख मूंद कर ब्लॉगिंग करते हो तो आपको बहुत ट्रैफिक मिलेगा। आज 147 है तो कुछ महीनों के बाद 14,000 15,000 मिलना स्टार्ट हो जाएगा एक एक महीने में। उसके बाद हो सकता है कि जितना मेहनत उतना ही है, तो हो सकता है 1 लाख के ऊपर ट्रैफिक मिलना स्टार्ट हो जाएगा एक एक महीने में। और ऐसा ही होता है, जितना पुराना आपका वेबसाइट होगा, जितना आप काम करोगे, जितना पोस्ट लिख पाओगे, उतना ही ज़्यादा आपको ट्रैफिक मिलेगा, ठीक है। तो गूगल एक बहुत ही बड़ा प्लेटफॉर्म है हम लोगों को ट्रैफिक लाने के लिए। वैसे देखिए ये एक ऑप्शन था आप लोगों के लिए गूगल में ऐड करके वेबसाइट में ट्रैफिक लाना, और भी बहुत सारे ऑप्शन हैं जिससे आप लोगों का जो वेबसाइट है या पोस्ट है वो फटाफट से गूगल में रैंक करना स्टार्ट होगा। क्या वो ऑप्शन है, हम लोग ज़रूर बात करेंगे इसी चैनल पर। आप लोगों को सब्सक्राइब कर लेना है, मैं और भी वीडियोस अपलोड करूंगा इन सब चीज़ों को लेकर, तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। बाकी चैनल वीडियो को लाइक कीजिए, फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ। हे गाइस, बिना टाइम वेस्ट करे इस वीडियो पे हम लोग बात करेंगे किस तरीके से हम लोग अपनी वर्डप्रेस वेबसाइट को बिंग सर्च इंजन पर डाल सकते हैं। तो देखिए, मैंने एक प्लगइन इंस्टॉल किया हुआ है, अगर आपने भी किया हुआ है तो अच्छी बात है। Yoast SEO नाम का इस प्लगइन को आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा, वैसे भी SEO में बहुत ज़्यादा काम आता है। उसके बाद वेब मास्टर टूल पे चलेंगे, ठीक है। और इस प्लगइन का देखिए प्रीमियम वर्जन आता है, लेकिन अगर आप लोग इसको बहुत ही कम पैसे में ख़रीदना चाहते हो इस प्लगइन का प्रीमियम वर्जन, तो आप सुपर कॉपी ले सकते हो, कंसीडर कर सकते हो अपने लिए। सुपर कॉपी भी लाइफ टाइम के लिए फ्री रहता है एक तो, और दूसरा वन टाइम फ़ी ही रहता है, मात्र दो सौ तीन सौ रुपये में ये सुपर कॉपी मिल जाता है। तो आप अगर लेना चाहते हो तो ऑब्वियसली ले सकते हो। बाकी यहाँ पे गाइज आपको देखिए गूगल पे ऑलरेडी मैंने ऐड करके रखा है, इसका भी वीडियो मैंने बना के रखा है, उसको चेक कर लीजिएगा। बहुत ही इजी तरीके से अच्छे सेटिंग के साथ बताया है। तो यहाँ पे आपको बिंग में अगर ऐड करना है तो आपको यहाँ पे बिंग वेब मास्टर टूल्स का लिंक मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मेरा इस केस में ओपन हो गया, आपको शायद ये ओपन नहीं होगा बिकॉज आपने अकाउंट नहीं बनाया होगा। तो आप क्या करना कि आप उस पर एक अकाउंट बना लेना माइक्रोसॉफ्ट बिंग में, या गूगल से साइन इन कर लेना। उसके बाद कुछ इस तरीके से डैशबोर्ड आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे जैसे मुझे ऑप्शन है तीन तीन वेबसाइट एडेड है, तो यहाँ पे ऐड अ साइट का ऑप्शन है, आपको यही वाला ऑप्शन शुरू में मिलेगा। ओके, अब यहाँ पे आपको अपना यूआरएल को पेस्ट कर देना है। तो ये मेरा यूआरएल है जो मैंने पेस्ट किया। ओके, तो यहाँ पे ऐड पे क्लिक करते हैं। चलिए, बाई चांस गाइज यहाँ पे अगर कुछ प्रॉब्लम आ रहा है तो आप लोग यहाँ पे भी एक ऑप्शन रहता है, लेकिन इसके लिए आपको गूगल सर्च कंसोल पे ऑलरेडी वेरीफाई होना पड़ेगा। तो मैंने एक वीडियो बनाया है, उसको देख लीजिएगा, उससे उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा आपको, ठीक है। जैसे यहाँ पे प्रॉब्लम आ रहा है तो उस पर वेरीफाई कर लीजिएगा। इसके बाद देखिए इंपोर्ट पे क्लिक कीजिए एंड यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कीजिए। तो उसी ईमेल आईडी से साइन इन कीजिएगा जिससे गूगल सर्च कंसोल पे आपने अकाउंट बना के रखा है, ठीक है। और यहाँ पे आप देख देखोगे फिर आ, ये देखिए ये वाला, तो इसको आप लोग सिंपली इंपोर्ट कर लीजिए। साइट मैप टाइट मैप सब डला हुआ है, उसमें मैंने ऑलरेडी डालना आपको सिखाया है, और बिंग में अलग से आपको डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपका यहाँ पे गूगल सर्च कंसोल से सब कुछ इंपोर्ट हो जाएगा, ठीक है। देखिए कॉन्ग्रेचुलेशन साइट एडिशन सक्सेसफुली। तो ऐसे करके आप लोग अपने वेबसाइट को ऐड कर सकते हो। यहाँ पे देखिए मेरा जो वेबसाइट है जो मैंने अभी आपको डाल के दिखाया वो ऐड हो चुका है। हालांकि आपको डेटा 48 आवर्स के बाद या उसके पहले ही आपको मिलना स्टार्ट हो जाएगा, बाकी ऐसा ही है। यूआरएल सबमिशन पे अगर आप जाओगे तो आपको हंड्रेड यूआरएल सबमिट कर सकते हो पर डे। तो यहाँ पे फ़िलहाल अगर आप लोग यूआरएल सबमिट नहीं भी करोगे तो आपका साइट मैप इंपोर्ट हो ही चुका है, जो कि प्रोसेसिंग पे है फ़िलहाल, ठीक है। तो ये जब प्रोसेसिंग से हट जाएगा आपका जितना भी यूआरएल है सब बिंग सर्च रिजल्ट में दिखने लगेगा। ओके, तो बहुत ही आसानी था, अगर गूगल सर्च कंसोल से हम लोग करते हैं तो बहुत आसान रहता है। तो पहले आप लोग गूगल सर्च कंसोल में कर लीजिएगा, उसके बाद ही आप लोग इस पर आइएगा। और यहाँ पे हमें बिंग का कोड डालने का कोई ज़रूरत नहीं, बिकॉज गूगल का ही कोड से हमारा बिंग वेरिफिकेशन हो चुका है। ओके, तो that's it guys, I think आप लोगों को अच्छा लगा होगा ये वीडियो। दोनों वीडियो चेक कीजिए, दोनों पे अपना वेबसाइट डाल दीजिए ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा ट्रैफिक आए। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, और ऐसे ही ब्लॉगिंग के ऊपर वीडियोस डालता रहता हूँ, तो चैनल को सब्सक्राइब या वीडियो को लाइक एटलीस्ट कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं। तो गाइस हमने सब सीख लिया। अब हम लोगों को सबसे पहले अगर कुछ करना है, देखो गूगल सर्च इंजन में, बिंग सर्च इंजन में तो हम लोगों ने अपने वेबसाइट को ऐड कर लिया, बट उसके भरोसे में हमें नहीं बैठना है, हमें खुद से भी थोड़ा सा एफर्ट लगाना होगा, तब जाके जो गूगल के सर्च इंजन है वो सब हम लोगों का वेबसाइट को थोड़ा आसानी से और थोड़ा ज़्यादा स्पीड में रैंक करेगा। ओके, अब इसको समझने के लिए आपको इस मॉड्यूल को पूरा देखना पड़ेगा। एक्चुअली हम लोग किस तरीके से एफर्ट लगा सकते हैं, किस तरीके से एक न्यू वेबसाइट पर इनिशियल ट्रैफिक लेके आ सकते हैं, जो कि इंपॉर्टेंट होता है। अगर हम लोग इनिशियल ट्रैफिक खुद से लेके आ सकते हैं तो सर्च इंजन में हमारे वेबसाइट का जो पावर है वो थोड़ा सा बढ़ेगा एंड सर्च इंजन में काफ़ी अच्छे तरीके से विजिबल होगा। चाहे तो फर्स्ट पेज में विजिबल होगा अगर हम लोग शुरू शुरू में इनिशियल ट्रैफिक्स कुछ अपने साइट से लेके आ सकते हैं। तो देखिए फॉर एग्जांपल मैंने आपको ये वाला आर्टिकल लिख के बताया था, ऐसे ऑन टर्की अर्थक्वेक सीरिया, यहाँ पे थोड़ा सा गलत हुआ है, ठीक है, जो भी है, मतलब मेन बात है हम लोगों ने एक ऐसे लिखा था, ठीक है, एजुकेशन पोस्ट है ये, तो एजुकेशन पोस्ट में हमने एक ऐसे लिखा था वो टर्की एंड सीरिया का जो अर्थक्वेक था उसके बारे में। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, कैसे करके जो इनिशियल ट्रैफिक है उसको लेके आना है वो थोड़ा सा मैं आपको बताता हूँ। तो गूगल के सर्च इंजन में अगर हमें अपना ट्रैफिक लेके आना है, मतलब गूगल के सर्च इंजन में अगर हम अपना इस वेब पेज को दिखाना चाहते हैं फर्स्ट पेज में, तो हमें ट्राई करना होगा कि खुद से कुछ एफर्ट लगाया जाए। तो देखिए सबसे पहले हम लोगों के पास एक ऑप्शन रहता है कि कुछ बैकलिंक्स बना ले, हाइपर लिंक्स बना ले किसी दूसरे फॉरम वेबसाइट्स पे या किसी दूसरे वेबसाइट्स पे, जैसे कि रेडिट पे, ठीक है। रेडिट पे क्या होता है बेसिकली हम लोग कुछ पोस्ट शेयर कर सकते हैं, ये एक फॉरम वेबसाइट है। मैं आपको सीधा करके बताता हूँ, बाद में मैं आप लोगों को इसी चैनल पर कभी प्रैक्टिकली तौर पे रेडिट को अच्छे से समझाऊंगा कि किस तरीके से इसको भी यूज़ किया जा सकता है। तो मैं थोड़ा सा आपको जस्ट बताता हूँ यहाँ पे। तो देखो यहाँ पे एक क्रिएट पोस्ट करके ऑप्शन आता है, यहाँ पे एक चूज़ कम्युनिटी करके ऑप्शन आता है। तो एक कम्युनिटी मैंने ऑलरेडी बना के रखा है यहाँ पे। तो अभी आप देखोगे यहाँ पे जो ये मेरा टाइटल है बेसिकली इसको हम लोग कॉपी कर लेंगे एंड यहाँ पे ये टाइटल पेस्ट कर देंगे। ओके, एंड फिर से हम लोग अपने उस वेबसाइट पे चलेंगे, वे, वेब पेज पर। तो यहाँ पे हम लोग थोड़ा सा इसको डिस्क्रिप्शन ले लेंगे, मतलब थोड़ा सा हम लोग इसको कॉपी कर लेंगे टेक्स्ट में ऑप्शनल, मतलब ये जो है थोड़ा सा हम लोग डालेंगे इस डिस्क्रिप्शन में। ओके, तो यहाँ पे देखो अगर आपको ये वाला नहीं डालना है तो आपके पास एक ऑप्शन रहता है लिंक, सीधा आप लोग लिंक यानी कि यूआरएल को पेस्ट कर सकते हो। तो ये वाला सबसे अच्छा है, इसको हम लोग पेस्ट कर लेते हैं।
देखिए लिंक यहाँ पे मिल जाएगा, यहाँ से हम लोग कॉपी कर लेंगे एंड यहाँ पे इस पे जाएंगे, यूआरएल पे जाकर पेस्ट कर लेंगे, ठीक है। और ये वाला हम लोग का हेडिंग है, यानी कि मेन कीवर्ड है। ओके, तो इसको करने के बाद सिंपली हम लोग पोस्ट पे क्लिक करेंगे। कुछ रॉन्ग हो रहा है तो इसको एक बार डिलीट करने का कोशिश करते हैं एंड इस पे लिंक पे चलते हैं फिर से एंड सिंपली पोस्ट करते हैं। कुछ ये में क्लिक करते हैं एंड पोस्ट करते हैं। तो रेडिट पे कुछ प्रॉब्लम शो कर रहा है अभी, ये मे बी वेबसाइट का भी कुछ प्रॉब्लम है, ठीक है, तो पैनिक करने को मना कर रहा है। बट ऐसे ही करके हम लोग एक पोस्ट क्रिएट करते हैं, जैसे मैंने आपको दिखाया, सिंपली पोस्ट करोगे तो ये एक फॉर्म जैसा पोस्ट बन जाएगा रेडिट के वेबसाइट पे। तो इससे क्या होगा, जो हमारा लिंक है ये वाला, ये वाला लिंक हमारे इस वेबसाइट पर, रेडिट के इस वेबसाइट पर हमारा जो वेबसाइट का अपना वेबसाइट का लिंक है वो रेडिट के वेबसाइट में आ जाएगा। इस वजह से ये जो लिंक है इसमें थोड़ा सा पावर मिलेगा। तो जब पावर मिलेगा इसका मतलब ये होता है कि गूगल के सर्च इंजन को क्रॉल करने में मदद मिलेगा हमारा जो वेब पेज है वो। मतलब गूगल का सर्च इंजन का एक एल्गोरिदम होता है, क्रॉलर्स होते हैं बेसिकली, ठीक है, जो आ, अंदर ही अंदर काम करते हैं और वेब पेजेस को ढूंढते रहते हैं। तो ये वाला जो वेब पेज है उसको गूगल ढूंढ पाए आसानी से, इसकी वजह से हम लोग दूसरे दूसरे वेबसाइट में जाके लिंक को अपना पेस्ट करते हैं। लेकिन ये ध्यान रखिए, आपको कहीं पे भी जाके पेस्ट नहीं करना है, आपको ध्यान दीजिए। तो एक रेडिट मैंने दिखा दिया, एक आप फेसबुक में भी कर सकते हो, कोई भी एक पर्टिकुलर पेज बना सकते हो। यहाँ पे जस्ट मैं एग्जांपल के लिए दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो आप लोगों को स्पैम नहीं करना है कहीं पे भी, आप लोगों को सही तरीके से ये काम करना है। तो देखिए मैंने यहाँ पे उसको थोड़ा सा लिखा। अब यहाँ से हम लोग हेडिंग को कॉपी कर लेते हैं, ठीक है, ताकि हमारे जो फेसबुक पो, पोस्ट है उसको थोड़ा सा समझ में आए कि ये एग्जैक्टली क्या है। ओके, तो यहाँ पे कर लिए। अब थोड़ा सा हम लोगों ने लिख लिया, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे नीचे आते हैं एंड यहाँ पे थोड़ा सा हट के लर्न लर्न मोर एक टाइप करते हैं एंड हम लोग का जो पे, वेब पेज का लिंक है वो हम लोग सिंपली यहाँ पे डाल देते हैं। और यहाँ पे आप वेट कीजिएगा, थोड़ा सा प्रीव्यू होने लगेगा। अगर नहीं हुआ तो कोई बात नहीं, पोस्ट पे हम लोग क्लिक कर देंगे ऐसे करके। तो ये सिंपली फेसबुक पेज पे भी आपका पोस्ट हो गया। ऐसे ही करके आप लोग और भी कुछ ट्विटर ट्विटर में आप शेयर कर सकते हो ऐसे ही करके। और भी कुछ होते हैं वेबसाइट्स जिनमें आप शेयर कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए ये वाला जो पेज है हमारा, ये वाला, तो ये यहाँ पे आ गया। कोई इस पर क्लिक करेगा तो वो हमारे इसी वेब पेज, हमारे वेबसाइट में वो आ जाएगा।
ठीक है, आई होप आप समझ रहे हो। इससे देखो भले हमारे वेब पेज में, हमारे फेसबुक पेज में एक लाइक क्यों ना हो, ठीक है, इससे मैटर नहीं करता है। बेसिकली हम लोग क्या कर रहे हैं, हमारा जो ये वेब पेज का लिंक है, हमारा जो ये वेबसाइट का लिंक है, वो बेसिकली हम लोग स्ट्रॉन्ग बना रहे हैं ताकि हम लोगों का गूगल सर्च इंजन पे ये आसानी से गूगल के सर्च इंजन को पता चले कि ऐसा भी कोई वेब पेज है। क्योंकि शुरू शुरू में आपका वेबसाइट अगर नया है, ये जो वेबसाइट है ये बिल्कुल ही नया है आपका, ठीक है, तो गूगल के सर्च इंजन को भी पहचान पाना मुश्किल होगा। इसीलिए दूसरे दूसरे वेबसाइट पर हम लोग अपना इस वेब पेज को आ, हम लोग डालते हैं ताकि गूगल के वेब पेज को थोड़ा सा समझ में आए हमारे वेब पेज के बारे में, एंड वो फिर रैंक हो गूगल पे। अब देखिए ये तो एक हो गया आ, दो काम, ठीक है। अब तीसरा काम आप क्या कर सकते हो, आप अपने फ्रेंड्स को शेयर कर सकते हो व्हाट्सएप फेसबुक के माध्यम से। वो थोड़ा थोड़ा आप कुछ पोस्ट लिख सकते हो जो उनको पसंद आए चाहे नहीं आए, वो अगर विजिट करते हैं डे टू डे बेसिस पे तो आपका वो धीरे धीरे करके गूगल के सर्च इंजन में भी इंफॉर्मेशन जाएगा कि आपका पेज विजिट हो रहा है, ठीक है, तो उसमें भी मदद मिलेगा। और आपको सबसे इम्पॉर्टेंट कैसे करके ट्रैफिक मिलेगा वो मैं आपको बताता हूँ। ओके, तो फॉर एग्जांपल ये वाला हमारा पोस्ट है, ठीक है, तो इसमें कैसे ट्रैफिक हम लोग शुरू शुरू में ला सकते हैं वो आप देखिए। तो यहाँ पे इसको हम लोग कॉपी करेंगे एंड यहाँ पे हम लोग क्वोरा पे आएंगे, ठीक है, क्वोरा पे मैं जस्ट यहाँ पे आपको फिर से बोल रहा हूँ कि मैं यहाँ पे आपको बस ऊपर ऊपर से बता रहा हूँ, बाद में मैं कभी कंप्लीट ट्यूटोरियल वीडियो कोरा पे भी लेके आऊँगा तो उसमें भी आपको अच्छे से समझ में आएगा। बाकी ज़्यादा कुछ नहीं है, मैं आपको इसमें भी बताऊंगा, डोंट वरी। आप क्या करो, कोरा पे बस साइन इन करके आ जाओ, आप ऐसा वेब पेज में पहुंच जाओगे, सिंपली आपको ऐड क्वेश्चन मिलेगा। तो यहाँ पे हम लोग अपना जो वेब पेज का जो आर्टिकल था, जो आर्टिकल हम लोगों ने लिखा है, उसका हेडिंग को हम लोग पेस्ट करेंगे, मतलब किस बारे में हमने लिखा है उसको बेसिकली पेस्ट करेंगे। तो यहाँ पे write an essay on Turkey, देखो सीरिया वाला इतना पॉपुलर नहीं है, टर्की वाला ही पॉपुलर है। तो हम लोग कोशिश करेंगे कि अपना जो आ, मतलब टाइटल हो या क्वेश्चन हो उसको थोड़ा सा सिंपल रखा जाए। तो write an essay on Turkey earthquake 2023, इसको हम लोग करेंगे ऐड क्वेश्चन। तो यहाँ पे देखिए हमारा थोड़ा सा मतलब ग्रामर मिस्टेक है तो वो बेसिकली कुछ इस तरीके से आएगा, बट हम लोग यहाँ पे आस्क ओरिजिनल क्वेश्चन नहीं बल्कि यूज़ सजेशन करेंगे, यानी कि ग्रामर मिस्टेक है तो हम लोग सजेशन को ही यूज़ करेंगे, यानी कि जो ग्रामर मिस्टेक था वो ठीक हो जाएगा। अब ये हो जाने के बाद गाइज यहाँ पे आपको कुछ टॉपिक या रिक्वेस्ट आंसर पूछा जाता है, इसको सिंपली डन कीजिए, किसी को रिक्वेस्ट करना नहीं है, और इसको भी स्किप कर सकते हो आप लोग, ठीक है। ये हो जाने के बाद जो आपका क्वेश्चन है वो यहाँ पे कोरा के वेबसाइट में ये आ गया, ठीक है, बट इससे कोई फ़ायदा नहीं है, इसको हम लोग ओपन करते हैं एंड यहाँ पे हमें किसी तरह का कुछ दिख नहीं रहा है। ओके, तो यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग, करेंगे आंसर। ऑलराइट, तो यहाँ पे आंसर पे क्लिक करने के बाद गाइस अभी आप देखो क्या करना है आपको।
तो यहाँ पे आएंगे, ठीक है, एंड हम लोग थोड़ा सा जो भी ऐसे हम लोगों ने लिखा था उसको थोड़ा सा कॉपी करेंगे, ऐसा नहीं कि पूरा कॉपी कर दो। तो मान लेते हैं पांच पैराग्राफ में तीन पैराग्राफ हमने कॉपी किया, ठीक है, सेम टू सेम। एंड फिर से उस वेबसाइट पे वापस जाएंगे, यहाँ पे हम लोग पेस्ट करेंगे। ऑलराइट, तो यहाँ पे पेस्ट करने के बाद गाइस यहाँ पे तीन पैराग्राफ लिखा है हमने, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग ऐसे करके लिखेंगे टू लर्न मोर, तो मैंने यहाँ पे सिंपली लिखा to learn more about this please refer here. Alright, इसको हम लोग कर देते हैं बोल्ड, मतलब कीवर्ड में C T R L plus B करोगे तो बोल्ड हो जाएगा। तो ये करने के बाद गाइस हम लोग क्या करेंगे, इस वेब पेज का लिंक ले लेंगे, ठीक है। इस वेब पेज का लिंक यहाँ से मैं ले लेता हूँ। ऑलराइट, तो यहाँ पे एक्चुअली जो हम लोगों का आर्टिकल है, यानी कि अर्थक्वेक के बारे में हमने लिखा है, वो तो बड़ा करके लिखा है, बट यहाँ पे हम लोगों ने तीन ही पैराग्राफ को लिखा है। बट कोई अगर ऐसा है जिसको चाहिए ज़्यादा पढ़ना है उसको, तो हम लोग क्या करेंगे, अपने लिंक को ऐसे करके पेस्ट करेंगे ये लिखने के बाद, ठीक है। आप इसको कुछ अलग लिख सकते हो। तो ये लिखने के बाद लिंक को पेस्ट करेंगे और हमारा जो आर्टिकल है वो कुछ इस तरीके से आपको शो होते हुए देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो ऐसे करके हम लोगों का क्या है, आर्टिकल का जो लिंक है वो इस वाले आंसर में इम्प्लीमेंट हो गया। अब मैं आपको बताता हूँ, कोरा एक ऐसा वेबसाइट है जिसमें आप लोग आंसर लिखोगे तो डेफिनेटली उसमें व्यूज़ आएंगे, चाहे दस दिन बाद आपको ज़्यादा देखने को मिले, बीस दिन बाद देखने को मिले, लेकिन आएंगे। कोरा में मिलियंस ऑफ ट्रैफिक आते हैं। ये बहुत बड़ा वेबसाइट है और इस वेबसाइट पर हम लोग जब अपना वेबसाइट के लिंक्स को या वेब पेजेस के लिंक को डालते हैं तो हमें हमारे जो वेब वेबसाइट है या हमारे जो वेब पेज है, इस पर्टिकुलर आर्टिकल है, उसको काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट मिलता है कि वो गूगल के सर्च इंजन में आ पाए, ठीक है, जल्द से जल्द और ज़्यादा से ज़्यादा ऊपर रैंक कर पाए। इसे सपोर्ट मिलता है इस वेब पेज या वेबसाइट को। तो ये सब बेसिकली बैकलिंक्स होते हैं एंड इन सब के बारे में आगे बताऊंगा आप लोगों को, इतना टेंशन नहीं लेना है। आप जस्ट शुरू करो, शुरू करने का देरी है, आप शुरू करो, अपने हिसाब से कुछ पोस्ट लिखो एंड आप यहाँ पे आके कोरा वगैरह में आके आप तरह तरह के क्वेश्चंस आस्क कर सकते हो और खुद ही आंसर कर सकते हो। और आंसर करने के बाद आपको धीरे धीरे करके देखने को मिलेगा कोरा की तरफ से ट्रैफिक, ठीक है जी। डिफरेंट डिफरेंट निशेस पे, जैसे ये education वाला चीज़ है तो इसमें हमें थोड़ा सा कम देखने को मिलेगा कोरा की तरफ से ट्रैफिक, बट किसी और टॉपिक के ऊपर अगर आप ब्लॉग बनाते हो तो आप लोग कोरा से भी काफ़ी ज़्यादा ट्रैफिक ले सकते हो, ठीक है। तो फ़ायदा ऑब्वियसली फ़ायदा होगा ही होगा। ओके, मैं आपको एक एग्जांपल दिखा देता हूँ जाते जाते। जैसे ये एक प्रोफाइल है, ठीक है, एंड आप देख सकते हो यहाँ पे का ये वाला आ, मतलब ये वाला हम लोगों ने फ़िलहाल लिखा था और ये कुछ दिन पहले लिखा था, what is Asia on Turkey earthquake. तो सिंपल है, वही चीज़ है। इसको इसको लगता है डिलीट कर दिया गया है, ठीक है, क्योंकि इसका जो ग्रामेटिकल एरर है इसमें, इसीलिए डिलीट किया गया था, बट कोई बात नहीं, ये वाला आपका चलेगा, ठीक है। इसमें अभी वन व्यूज हो रहा है, लेकिन ये ऑटोमेटिकली व्यू आएगा, टेंशन नहीं है। अब देखिए यहाँ पे जैसे कि आप जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे what is the best work from home job in 2023, तो इसके रिलेटेड एक वीडियो हमने बनाया था, वो बेसिकली वीडियो हम लोगों ने यहाँ पे इम्प्लीमेंट कर दिया, ठीक है। तो यहाँ से हमें ट्रैफिक कुछ ना कुछ मिला होगा, क्योंकि 112 लोगों ने इसको देखा है, तो कुछ ना कुछ तो ट्रैफिक आया होगा। ऐसे करके काफ़ी सारे चीज़ों में होता है, जैसे ये एक रेसिपी है या what are some popular Indian street foods है, इसके बारे में थोड़ा सा हमने लिखा था। तो आप देख सकते हो मैंने अपना एक बुक है यमी इंडियन रेसिपीज़, तो उसको मैंने प्रमोट किया नीचे, ठीक है। तो 407 व्यूज़ में कोई तो देखा होगा, अगर कोई देखा है तो उसको अगर ख़रीदना है तो वो बेसिकली इस बुक को यहाँ पे क्लिक करके अमेज़ॉन पे आके वो बेसिकली इस बुक को खरीद सकते हैं। तो ऐसे करके कोरा एक बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी है हम सब के लिए। मैं आपको अगर पावर आपको देखना है कोरा का तो डोंट वरी, मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे ऑल टाइम व्यूज़ पे चलते हैं। अब देखिए गाइज यहाँ पे एक आर्टिकल है, ठीक है। अब किस बारे में आर्टिकल है ये आप ज़्यादा मत सोचो, बट आर्टिकल है। अब आप देखिए one one zero three point two के व्यूज़, ठीक है। तो जैसे कि मैंने बताया जिस जिस तरीके का आर्टिकल है उस तरीके के हिसाब से आपको ट्रैफिक देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे ये आर्टिकल है और इसमें एक आर्टिकल का आ, मतलब लिंक ऐड किया हुआ है, ठीक है। तो आप देख सकते हो ये आर्टिकल है और यहाँ पे लिंक ऐड किया हुआ है, यानी कि अगर एक लाख से भी ज़्यादा लोगों ने इस पर्टिकुलर चीज़ आंसर को देखा है तो उसे ये वाला तो दिखा होगा। अब अगर एक लाख में दस हज़ार लोग भी आपके इस वेबसाइट में जाते हैं तो आप सोचो कितना ट्रैफिक आएगा, और इस हिसाब से गूगल के सर्च इंजन को भी आपके इस पोस्ट के बारे में पता चलेगा, ठीक है। तो बेसिकली ये ये होता है। मैं अभी फ़िलहाल डिटेल में नहीं जाना चाहता अभी, तो बाद में कभी मैं आपको कोरा कोरा पे सारा डिटेल दिखाऊंगा, ठीक है। सो डोंट वरी, अभी इतना ही था इस वीडियो पे। मैं आपको इतना ही रिकमेंड करूंगा कि सिंपली आप education website अगर बना रहे हो तो तरह तरह के बुक्स से आपको कंटेंट, हज़ारों कंटेंट मिलेगा। थोड़ा सा अपना भाषा में चेंजेस चेंजेस करके लिखो, कोई दिक्कत नहीं है, आपको हज़ारों कंटेंट देखने को मिलेगा, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए stay happy, thank you, take care. मैं आप लोगों को इनवाइट करता हूँ, हमारा जो यूट्यूब चैनल है कोर्स बैंक नाम का, ठीक है, आप इस चैनल पे आ जाओ, इस चैनल को सर्च करो, लोगो वगैरह आप देख लो, और इस चैनल को सर्च करने के बाद आप लोग सब्सक्राइब करो आके। अभी तक हमने इस चैनल को स्टार्ट नहीं किया है, बट आप इस कोर्स को देखते देखते बहुत जल्द इस चैनल में हम लोग स्टार्ट कर देंगे, और हम लोग आगे इस चैनल पर आप लोगों को बहुत सारे टिप्स एंड ट्रिक्स पोस्ट करेंगे ताकि आप लोग ब्लॉगिंग में सक्सेस हो पाओ, अपने ब्लॉग को रैंक करवा पाओ। इनिशियल स्टेज में किस तरीके से ट्रैफिक लाया जाता है वो भी हम लोग वीडियोस बनाएंगे, बहुत सारे वीडियोस होंगे ब्लॉगिंग के ऊपर। धीरे धीरे करके आपको एक एक करके देखते रहना है, समझते रहना है, तब जाके आप लोग ब्लॉगिंग में सक्सेस हो पाओगे। तो गाइज़ आज का जो कोर्स था वो इतना ही था फ़िलहाल के लिए, एंड मुझे लगता है कि हमने काफ़ी सारे टॉपिक्स को डिस्कस किया तो है, लेकिन बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को अभी भी अवॉइड किया है इस कोर्स में। लेकिन ठीक है, आप लोगों को चैनल पे इनवाइट करता हूँ, आप लोग आइए, सब्सक्राइब करिए। यहाँ पे हम लोग ब्लॉगिंग का एक नया दुनिया बनाएंगे।
और हम लोग सब मिलके ब्लॉगिंग और कोशिश करेंगे कि हम सबका, जितने भी लोग ब्लॉगिंग सीख कर ब्लॉगिंग स्टार्ट करना चाहते हैं, उन सब का अच्छा खासा अर्निंग स्टार्ट हो जाए, ठीक है।
अच्छे से सीखेंगे।
तो चलिए फिर मिलते हैं किसी और कोर्स, किसी और वीडियो के साथ। फिलहाल के लिए tata, bye bye, see you.